नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी के लिए सहायक आचार्य परीक्षा पेपर थ्री की तैयारी को लेकर के। तो आपको बताते चले, पेपर थ्री का यहाँ पर जो है बहुत लोगों का सभी का सेंटर पता चल गया है, कब है परीक्षा और किस डेट को परीक्षा देने जाना है। परीक्षा एक ही दिन है। अब आपको यहाँ पर जो भी समय बचा है उसमें बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों का सिर्फ रिपीटेशन करना है, नए प्रश्न तो आपको देखने की अब कोई आवश्यकता रही ही नहीं। अब आपको बता देते हैं कि अभी तक भी आप लोग यदि कोई भी इसमें से जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का प्रश्न पत्र को नहीं देखें तो आपको बता देते हैं यहाँ पर सारे जो एनालिसिस करवाए गए हैं वो आपको जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक से प्रश्न पूछे गए हैं। बाजारों किताब से प्रश्न एकदम न के बराबर आ रहा है, लेकिन अभी भी जो समय आपको चार दिन पाँच दिन या कहने का छः दिन बचा हुआ है उसमें आप यहाँ से टेक्स्ट बुक का जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का सारा पीडीएफ नोट्स बना बना हुआ तैयार है। बहुत से लोगों ने लेकर देख लिया है। अगर आप भी अभी तक नहीं देख पाए हैं तो अभी यहाँ से तीन सौ रुपये में परचेज करके पढ़ सकते हैं, जिसके लिए mobile number nine six three one zero five four two two six पर संपर्क कर सकते हैं। और यहाँ से सारे जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का अगर आप चाहिएगा तो देखिए दो दिन में भी उस नोट्स को देख सकते हैं, क्योंकि क्या है चैप्टर वाइज बना हुआ है और वो भी बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम प्रश्न और बहुत ही ज़्यादा प्रश्न जेसीईआरटी से ही आ रहा है। ठीक है, तो आप सभी अभी कभी लेकर के यहाँ से जरूर पढ़ लीजिएगा। अब देखिए हम लोग यहाँ पर चलेंगे, वो तेरह चौदह पंद्रह सोलह जून को जो यहाँ पर पेपर थ्री की परीक्षा होनी है, तो हम यहाँ पर पेपर थ्री का पूर्ण रूप से कंप्लीट आपको करवा रहे हैं। पेपर थ्री देखिए सबसे इंपॉर्टेंट रोल आपके लिए पेपर थ्री रखेगा, ठीक है, क्योंकि पेपर थ्री में दो सौ प्रश्न है, सामाजिक विज्ञान पचहत्तर प्रश्न है, एक से पाँच शिक्षक के लिए स्पेशल हम आपको बता रहे हैं। सामाजिक विज्ञान में पचहत्तर प्रश्न है, गणित विज्ञान में पचहत्तर प्रश्न है, जीके जीएस में पचास प्रश्न। इसमें से आप किसी पर भी अच्छा पकड़ बना लेते हैं ना तो यहाँ से आपका समझिए कि हंड्रेड परसेंट श्योर है आपका सक्सेस। ठीक है, तो आप सभी अभी कभी यहाँ पर अगर जेसीईआरटी का नोट्स आपके पास है तो कोई बात नहीं है, किताब पढ़ लिए तो बहुत ही अच्छा है। अगर नहीं पढ़ पाए हैं, अभी तक नहीं देख पाए तो आप यहाँ से तीन सौ रुपये में नोट्स परचेज कर लेंगे। चलिए देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न।
गौतम बुद्ध को किस नदी के तट पर पर ज्ञान प्राप्त हुआ था? उरेलवा नदी, निरंजना नदी, सोन नदी या कोई नहीं। ठीक है, तो गौतम बुद्ध को जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो नदी किनारे, वो निरंजना या फल्गु नदी, ठीक है, के किनारे जो है इनको यहाँ पर ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इसका राइट आंसर बी होगा। गौतम बुद्ध को किस वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई? बरगद वृक्ष, सखुआ वृक्ष, पीपल वृक्ष या कोई नहीं। तो गौतम बुद्ध को जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो यहाँ पर आपको पीपल वृक्ष के नीचे हुई थी। और उसी वृक्ष को हम लोग क्या कहते हैं? बोधि वृक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? बोधि वृक्ष कहते हैं। ठीक है, बोधि वृक्ष। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ, बिहार, बोध गया, उत्तर प्रदेश। ठीक है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया? तो गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश जो है सारनाथ में दिए थे। और ये प्रश्न एक हज़ार एक बार आपके परीक्षा में पूछा गया है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको एकदम मार्क कर लीजिएगा ना। बुद्ध के उपदेश देने की घटना को कहा क्या कहा जाता है? महाभिनिष्क्रमण, धर्मचक्र परिवर्तन, महापरिनिर्वाण। तो गृह त्याग जो करते हैं तो उसकी घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है।
और अगर उपदेश दिए तो उसमें कुछ परिवर्तन होता है तो उसको धर्मचक्र परिवर्तन। और महापरिनिर्वाण का मतलब हो गया यहाँ पर मोक्ष या प्राप्ति या समाप्ति की, ठीक है। तो ये धर्मचक्र परिवर्तन के नाम से जाना जाता है। बुद्ध ने अपना शरीर का त्याग कहाँ किया? बुद्ध ने अपना शरीर का त्याग कहाँ किया? तो ये आ, सारनाथ में, बोध गया में, कुशीनगर में या वैशाली में? तो ये कुशीनगर उत्तर प्रदेश में बुद्ध ने अपना शरीर का त्याग किए थे। बुद्ध के शरीर की त्याग की घटना को क्या कहा जाता है? महाभिनिष्क्रमण, धर्मचक्र परिवर्तन, महापरिनिर्वाण। तब ये बताए थे आपको हम कि गृह त्याग की घटना को महाभिनिष्क्रमण और प्रथम उपदेश देने को धर्मचक्र परिवर्तन और यहाँ पर शरीर त्याग घटना की क्रिया को महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। तीनों प्रश्न बार बार रिपीटेड आपके होते रहते हैं। बुद्ध के जन्म का प्रतीक क्या है? कमल साण, घोड़ा, पीपल या स्तूप। देखिए ये जन्म के प्रतीक का एक ट्रिक भी बना हुआ है और आपको हम बता दें, यदि आप ये बुद्ध से संबंधित उसके आयोजन स्थल, उसके शासक का नाम सब जानना चाहते हैं तो सब का यहाँ पर देखिए ट्रिक के माध्यम से आपको हम पूरा बौद्ध धर्म, जैन धर्म कंप्लीट करवा दे रहे हैं। तो आप सभी केवल जुड़ जाइएगा, आपको सारा चीज़ यहाँ से कंप्लीटेड मिलेगा। ट्रिक के साथ साथ आपको यहाँ पर जो है पूरा जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का नोट्स है और साथ ही साथ सारे राज्यों में आए हुए इंपॉर्टेंट प्रश्न को भी कवर अप हम लोग करते चल रहे हैं। तो देखिए बुद्ध के जन्म का प्रतीक क्या है, ये आपको बिहार में भी पूछा गया प्रश्न है, बार बार आया हुआ प्रश्न है। तो बुद्ध के जन्म का प्रतीक जो है कमल एवं साण होगा, ठीक है। बुद्ध के जन्म का प्रतीक कौन है? कमल एवं साण। इसके लिए याद रखिएगा जन्मे कमलेश, क्या याद रखना है? जन्मे कमलेश ना, त्याग दिए घोड़ा, त्याग दिए घोड़ा, जन्मे कमलेश त्याग दिए घोड़ा, बुद्ध निर्वाण पद गए और पद चिन्ह मृत्यु स्तूप। यानी जन्म का प्रतीक कमलेश का मतलब कमल और स का मतलब साण, यानी जन्म का प्रतीक जो है कमल एवं साण है। तो यहाँ पर जन्म का प्रतीक देखिए दिया हुआ कमल एवं साण, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। बुद्ध के त्याग का प्रतीक क्या है? अभी बोले थे हम जन्मे कमलेश त्यागे घोड़ा, त्यागे घोड़ा यानी त्याग का प्रतीक क्या है? घोड़ा है। तो कमल दिया हुआ, साण दिया हुआ, घोड़ा दिया हुआ, पीपल दिया हुआ, तो त्याग का प्रतीक घोड़ा इसका आंसर हो जाएगा। बुद्ध के ज्ञान का प्रतीक क्या है? बुद्ध के ज्ञान का प्रतीक आ, कमल, साण, घोड़ा, पीपल। तो बुद्ध को जो ज्ञान हुआ था वो पीपल वृक्ष के नीचे हुआ था, इसलिए ज्ञान का प्रतीक जो है वो आपका पीपल है। बुद्ध के निर्वाण का प्रतीक क्या है? बुद्ध के निर्वाण का प्रतीक पद चिन्ह ना, पद चिन्ह पर जाकर के निर्वाण प्रतीक करते हैं, पद चिन्ह है। और बुद्ध के मृत्यु का प्रतीक क्या है? तो मृत्यु जब बनता है तो स्तूप उसका बनाया जाता है, इसलिए बुद्ध के मृत्यु का प्रतीक स्तूप होगा। तो इस तरह से जन्मे कमलेश, त्यागे घोड़ा, त्यागे घोड़ा बुद्ध, निर्वाण पद और मृत्यु स्तूपे, यानी मृत्यु का चिन्ह स्तूप है। इसको याद कर लीजिएगा, आपको हो जाएगा। और इसका सभी शासक का नाम, प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष कौन थे, प्रथम बौद्ध संगति शासक कौन थे, ये सब सभी का वीडियो बना हुआ है, जिसको ट्रिकी हम आपको बता दिए हैं। वहां से एक प्रश्न निकल के आता ही आता है। तो आप उस सभी के लिए क्लासेस सिर्फ ज्वाइन करने की आवश्यकता है, आपको सारा नोट्स पीडीएफ यहाँ से मिल जाएगा। बौद्ध धर्म को अंतर्राष्ट्रीय पहचान किसने दिलाया? अशोक ने, बिंबिसार ने, अजातशत्रु ने, कनिष्क ने। तो बौद्ध धर्म को जो अंतर्राष्ट्रीय पहचान है वो अशोक ने दिलाया, ठीक है। अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार में लगे और वहां से आपको जो है पहचान मिला। इटखोरी तीर्थ स्थल किस जिले में है? गिरिडीह, चतरा, धनबाद या जामताड़ा, ठीक है। तो इटखोरी तीर्थ स्थल जो है ये आपका चतरा में है। किस
घात समीकरण two x square minus four x plus three बराबर जीरो का विवेचक होगा, आपको बताना है, ठीक है। देखिए, यदि आप झारखंड में हैं और झारखंड में चाहे आप जेटेट की तैयारी कर रहे हैं या jharkhandsahayakaacharyakitaiyari कर रहे हैं, झारखंड पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, झारखंड उत्पाद सिपाही की तैयारी कर रहे हैं, JSSC CGL की तैयारी कर रहे हैं या JSSC से जुड़े किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपका math का सिलेबस यही है, ठीक है। तो आप यहाँ किसी भी एग्जाम से आप जुड़े हुए हैं, आप सभी math के लिए यहाँ पर जरूर संपर्क कर लीजिएगा, क्योंकि math का हंड्रेड परसेंट जो है प्रश्न आपको यहाँ से भिड़ेगा, जो कि दसवीं, नौवीं, आठवीं, ये सब सभी से आपको पढ़ लेना है सिक्स टू टेन का। तो हम आपको इसी के कड़ी में सिक्स टू टेन तक का पूरा कंप्लीट करवा रहे हैं। तो चाहे आप झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ भी math यहाँ से हंड्रेड परसेंट भिड़ने वाले हैं, आकलन की तैयारी कर रहे हैं तो भी। तो आप सभी क्लासेज के लिए हमारे साथ जुड़े हुए रहिएगा, बने हुए रहिएगा। चलिए देखते हैं, प्रश्न है द्विघात समीकरण two x square minus four x plus three बराबर जीरो का विवेचक क्या होगा। देखिए, यह जो प्रश्न है आपका एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक का है और यह जो है आपका यहाँ पर किसका है, तो क्लास टेन का है और ये द्विघात समीकरण से जुड़ा हुआ प्रश्न है, ठीक है। आपको एग्जाम देना है, आप और भी ज़्यादा देखिएगा, लेकिन द्विघात समीकरण से एक प्रश्न आपका झारखंड एग्जाम में आ रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं विवेचक क्या होता है। तो विवेचक को हम लोग डी कहते हैं और डी बराबर फार्मूला होता है, देखिए B square minus four A C, ठीक है। तो अब यहाँ पर बी क्या है, ए क्या है, सी क्या है, इसको आप निकाल लीजिएगा। तो देखिए एक्स स्क्वायर के साथ जो भी गुणांक होता है उसको हम लोग ए कहते हैं और एक्स के साथ जो गुणांक रहता है उसको बी कहते हैं और जो किसी के साथ नहीं है उसको हम लोग सी कहते हैं। यानी यहाँ पर ए का मान कितना हो गया, तो ए का मान आप देख रहे हैं टू हो गया है। बी का मान कितना हो जाएगा, एक्स के साथ जो लगा है वो बी है, बी का मान फोर हो जाएगा। और यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर आप बी का मान फोर हो जाएगा और यहाँ पर आपका देखिए माइनस लगा हुआ है तो आप माइनस इसमें साथ में ले लेंगे और सी का मान कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। माइनस लगा हुआ है तो माइनस आपको ऑलरेडी लेना है उसके मान में। अब चलिए देखते हैं, इसको सूत्र बिठाते हैं। तो बी स्क्वायर, तो बी का मान कितना था मेरा, माइनस फोर था, तो माइनस फोर का square B square minus four A C, तो फोर इंटू ए, ए का मान कितना है, तो एक्स स्क्वायर के साथ जो रहता है वही रहता है, तो ए का मान टू है। फोर ए सी, सी का मान कितना है आपका देखिए थ्री है, इसको हमने बैठा दिया।
माइनस का जब भी स्क्वायर करेंगे तो माइनस यदि माइनस के ऊपर जब भी पावर हो ये सम संख्या तो वो प्लस बन जाता है, याद रखिएगा। यानी दो है तो भी माइनस प्लस हो जाएगा, चार होता तो भी प्लस हो जाता, छः होता तो भी प्लस हो जाता, लेकिन पाँच होता तो ये माइनस में रहता। तो दो है तो फोर का स्क्वायर कितना हो गया, माइनस का प्लस हो गया, और चार का स्क्वायर यानी चार गुने चार सोलह हो गया। अब इसको देखेंगे हम, चार दूनी आठ, आठ तरीके चौबीस, ठीक है, तो सोलह माइनस चौबीस। अब आपके पास देखिए माइनस राशि ज़्यादा बड़ी है, यानी कर्जा आपका ज़्यादा है और आपके पास राशि कम है। आप घटाएंगे प्लस माइनस, देखिए हमेशा घटता है, प्लस माइनस हमेशा घटता है। चिन्ह किसका होता है, जिस चिन्ह का अंक बड़ा होता है। तो यहाँ पर देखिए चौबीस है, चौबीस बड़ा है, उसका चिन्ह माइनस है, ये सोलह है, इसका चिन्ह प्लस है, किसी का भी चिन्ह जो है आपका बाएं तरफ होता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस आठ हो जाएगा और यही आपका आंसर हो जाएगा। माइनस आठ ऑप्शन देखिए किसमें है, तो माइनस आठ सी में है, यही आपका राइट आंसर है। तो हम तो कहते हैं यहाँ पर आप सभी जुड़ करके तैयारी कीजिए, आपको सभी पीडीएफ नोट्स और ऑफलाइन क्लास मिलते रह रहा है, इसलिए आप लोग विलम्ब नहीं करें, चाहे आप झारखंड किसी भी परीक्षा देना चाह रहे हैं, आप हमारे साथ जुड़ करके तैयारी करें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपको दिया हुआ है, जो हमारे साथ जुड़ करके तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सारा नोट्स यहाँ पर बना हुआ है, आप सभी देख लेंगे, ठीक है इसको। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, संख्या 25 और 50 के एचसीएफ और एलसीएम का गुणनफल कितना होगा। संख्या 25 और 50 दिया हुआ है, उसका एचसीएफ और एलसीएम का गुणनफल क्या होगा बताना है मेरे प्यारे बंधु आप सभी को। तो जल्दी जल्दी कमेंट कीजिएगा, बताइएगा। 1150 होगा, 1250 होगा, 1350 होगा या 1450 होगा, क्या होगा। चलिए देखिए यह सभी आपके फार्मूला पर आधारित हैं, यह सभी फार्मूले पर आधारित है, फार्मूला याद होगा, आप जल्दी जल्दी बना पाएंगे, ठीक है। चलिए देखिए एक फार्मूला आप लोग देखे होंगे, लघुत्तम और महत्तम में चलता है कि दो संख्याओं का गुणनफल क्या होता है। फार्मूला, दो संख्या का गुणनफल ना, दो संख्या का गुणनफल बराबर होता है H C F into L C M, ठीक है। अब इसी दो संख्या को हम क्या लिख सकते हैं, तो देखिए नीचे आपके लिए नोट्स बना हुआ है। दो संख्याओं के लिए हम लिख सकते हैं पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर H C F into L C M, और वो पहली संख्या आपका 25 है और दूसरी संख्या आपका 50 है, जो कि यहाँ पर दिया हुआ है। देखिए दो संख्या आपको लिखा हुआ था, क्या लिखा हुआ था, दो संख्या, तो ये पहली संख्या हो गई 25 और ये दूसरी संख्या हो गई 50। तो दो संख्याओं का गुणनफल हम लोग लेते हैं, तो दो संख्या यानी पहली संख्या गुने दूसरी संख्या और बराबर क्या होता है, H C F into L C M. तो हमसे पूछा है कि एच सी एफ और एल सी एम का गुणनफल, गुणनफल मतलब H C F into L C M क्या होगा। तो पहली संख्या यहाँ पर 25 है और दूसरी संख्या यहाँ पर 50 है और बराबर में हो गया मेरा एच सी एफ और इंटू हो गया एल सी एम, ठीक है। पच्चीस पच्चीस कितना होता है, 125 होता है, एक जीरो मेरा बच रहा है, यहाँ पर हो गया जीरो लगा देंगे, यानी 1250 इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1250 किस में है,
बी में है, यही आपका राइट आंसर होगा। तो इस तरह से यदि आप जल्दी जल्दी बनाएंगे और फॉर्मूलेट को याद रखेंगे तो सबसे अच्छा मार्क्स आपका जो है मैथ्स में ही आने वाला है, और बाकी में तो आपको रटना पड़ जाता है, ठीक है। इसको आप बहुत अच्छा तरह से कंप्लीट कर सकते हैं। तो जिनको भी मैथ्स के लिए यहाँ पर गणित जिनका सिलेबस में है और यहाँ पर गणित से चाहे किसी भी एग्जाम का आपके कोई भी इष्ट मित्र अगर किसी भी एग्जाम तैयारी कर रहे हैं तो आप गणित के लिए यहाँ पर N C E R T text book को लेना नोट्स एकदम नहीं भूलिएगा, क्योंकि ऐसा ही प्रश्न लगभग आता है। तो आप सभी यदि नोट्स नहीं बना पाते हैं तो यहाँ पर ज्वाइन कर लेंगे और सभी कोई तैयारी करना शुरू कर देंगे, ठीक है। क्योंकि परीक्षा बहुत ही नज़दीक होगी, चाहे जो भी परीक्षा होगी ये जुलाई अगस्त तक सारी परीक्षाओं का बौछार होगा, इसलिए आप अभी से ही जुड़ जाइएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए प्रश्न है आपको जीरो दशमलव एक दो एक एक दो ट्रिपल वन दो four one two five one two एक संख्या है, ठीक है। यह किस प्रकार की संख्या है? परिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, पूर्णांक संख्या है या कोई नहीं? किस प्रकार की संख्या है आपको बताना है, ठीक है। देखिए आपको इसके पहले भी हमने तीन से चार बार इसका प्रैक्टिस करवा दिया है, तो आप नहीं देखे होंगे तो फिर से देख लीजिए। यदि कोई संख्या ऐसी संख्या है जो बार बार दोहरा रही है और बढ़ते जा रही है, जैसे दोहराने का मतलब ये होता है zero point two three, zero point two three, zero point two three, ये बार वाले प्रश्न होगा, तो ये दूसरे प्रश्न हो गए, ठीक है। ये जो है आपको किस में आ जाएगा, बार वाले प्रश्न हो गए, और ये आपको जो होती है ये परिमेय संख्या में चली जाएगी, ये किस में चली जाएगी, परिमेय संख्या। लेकिन इसी में एक प्रश्न ऐसा भी रहता है जैसे जीरो दशमलव एक दो हो गया, अब देखिएगा फिर एक दो नहीं है, फिर एक दो ऐसा रहेगा तो ये किस में जाएगा, परिमेय में जाएगा। लेकिन इसी को यहाँ पर चेंज कर देता है, अंक को बढ़ाते जाता है, जैसे जीरो दशमलव ये एक दो हो गया, अब देखिएगा तो डबल वन टू हो जाएगा, अब देखिएगा तो ट्रिपल वन टू हो जाएगा। ये क्या हो रहा है, तो वन बढ़ रहा है, एक बार एक है, अब दो हो गया, अब तीन हो गया और टू वही रह रहा है। तो ऐसा अगर प्रश्न आ जाए और आपसे पूछे कि यह किस प्रकार की संख्या है, तो आप सीधे और सीधे उसको अपरिमेय संख्या में डालिएगा, ठीक है। अपरिमेय संख्या में इस तरह की संख्या को डाल देना है और ये प्रश्न आपको आया हुआ है तो आप सभी याद रखिएगा। नोट्स जो हमसे जुड़कर तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि किस तरह से आपको इसको दिमाग में बैठाए रखना है, ठीक है। चलिए अब देखिए, देखिए त्रिकोणमिति से एक प्रश्न आपका एग्जाम में हंड्रेड परसेंट छपेगा, ठीक है। त्रिकोणमिति से हंड्रेड परसेंट छपेगा, वो दसवां का है, तो आप सभी जरूर देख लीजिएगा, एग्जाम तो नज़दीक है तो आप सभी जरूर देखिएगा। टेन तीस डिग्री इंटू साइन तीस डिग्री इंटू कोस साठ डिग्री इंटू कोसेक तीस डिग्री का मान होगा, क्या होगा आपको बताना, आपको बता देते हैं। देखिए त्रिकोणमिति में ये जो त्रिकोणमिति अनुपात होता है साइन कोस टेन, और साइन का उल्टा हो गया कोसेक, कोस का सेक हो गया और टेन का कोट, इसका मान जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे डिग्री वाला आप जरूर याद कर लीजिएगा। यदि आपको याद नहीं हो पाता है तो आपके लिए देखिए हम एक यहाँ पर वीडियो बना देंगे जिसमें आप एक केवल साइन का मान याद रखिएगा तो आपको सारा का मान याद हो जाता है, वो हम आपको कंप्लीट करवा देंगे। आप सिर्फ हमें कमेंट कीजिएगा कि हाँ हमको इसका जो है यहाँ पर ट्रिकी फार्मूला चाहिए, इस तरह से आपको बताएंगे कि आप उसके बाद कभी भुलाइएगा ही नहीं, ठीक है। तो आप जरूर कमेंट कीजिएगा, आपके कमेंट का इंतजार रहेगा हमको। चलिए देखिए क्या होगा इसका आंसर।
तो टेन तीस डिग्री तो इसका मान याद रखिएगा ना, टेन तीस डिग्री का मान कितना होता है, तो टेन तीस डिग्री का मान होता है वन बाई रूट थ्री, ठीक है। साइन तीस डिग्री इसका मान होता है वन बाई टू, और जो टेन तीस होता है वही मान कोट सात का भी होता है। देखिए तीस और साठ नब्बे होता है ना, तो याद रखिएगा जो टेन तीस का होगा वो कोट साठ का होगा, तो इसका भी मान वन बाई रूट थ्री हो जाएगा। और कोसेक तीस डिग्री, देखिए कोसेक तीस डिग्री, तो साइन का उल्टा होता है कोसेक, यानी साइन तीस डिग्री का जो मान होगा उसका उल्टा कोसेक तीस डिग्री का होगा, ठीक है। तो साइन तीस डिग्री का मान देखिए वन बाई टू था, इसका उल्टा क्या हो जाएगा टू बाई वन, यानी टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा टू, तो इंटू टू हम कर देंगे। देखिए टू से टू यहाँ पर क्या हो गया, कट गया है। अब आपके पास सिर्फ और सिर्फ बच गया क्या चीज़, तो आपके पास बच गया one by root three into one by root three, ठीक है। इसको हम लिख सकते हैं रूट का गुना में ऊपर वन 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 गुने वन लिख देंगे और नीचे रूट थ्री गुने रूट थ्री लिखेंगे, यानी रूट रूट एक हो जाएगा और ये दोनों संख्या अंदर में गुना हो जाएगी, यानी थ्री इंटू थ्री हो जाएगा। अब आप देखेंगे तो वन गुने वन करेंगे तो वन आएगा और रूट थ्री रूट थ्री नौ को गुना करेंगे तो नौ आएगा, या दो गो रूट में कोई एक ही संख्या है तो उसके लिए रूट समाप्त हो जाता है, एक संख्या बाहर निकल जाता है, यानी वन बाई थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वन बाई थ्री है किसमें, तो वन बाई थ्री बी में है और यही आपका राइट आंसर है। और जे एस एस सी में पूछा गया है। झारखंड में अब हर तरह का प्रश्न देखिए आपको बता देते हैं, बहुत से चैनल जो है आपको यहाँ पर ऐसे प्रश्न पढ़ाते हैं जो कि आपके एग्जाम में पहले तरी अब आ ही नहीं रहे, एग्जाम में बैठते भी नहीं है और देखते भी नहीं है, सिर्फ आपको जहाँ तहाँ से प्रश्न ट्रिकी दे करके आपको खुश कर रहे हैं। लेकिन आपको याद रखना है, आपको अभी का सिलेबस पूरा बदला हुआ है और कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम आप झारखंड में दे रहे हैं तो आपको यहाँ पर J C R T text book को ही फॉलो करके जाना है, क्योंकि आपके सिलेबस में भी देखिए लिखा हुआ है, ठीक है। आप नहीं फॉलो करके जाते हैं आपका एक भी प्रश्न भिड़ने वाला नहीं है, इसलिए प्रयास कीजिएगा कि आप J C R T text book को फॉलो करके जाएँ और इसमें से केवल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही बनाए जो ऑब्जेक्टिव के लायक है, ठीक है। वहीं से हंड्रेड परसेंट प्रश्न आपका भिड़ेगा और नहीं अगर कर पाते हैं तो हमारे पास बना हुआ मटेरियल पूरा रखा हुआ है, आप सभी फ़ोन करेंगे और वहाँ से लेकर के जुड़ जाएंगे और उसको बना लेंगे, वहाँ से आपको जो है बहुत ज़्यादा स्कोर होने का संभावना है। देखिए यहाँ पर टेन तीस डिग्री का मान हमने लिख दिया है, साइन तीस डिग्री, कॉट साठ डिग्री, कोसेक तीस डिग्री। अब यहाँ पर बनाना था, इसका सोल्यूशन भी हम कर दिए हैं, क्योंकि हमारे साथ कुछ वैसे भी हैं जो हमारे साथ जुड़ करके तैयारी कर रहे हैं, तो यह उन सभी के लिए नोट्स जो है हर दिन दिया जाता है और जो जुड़ेंगे उन्हीं को यह मिलेगा, दूसरे को नहीं मिलेगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, एक थैले में दस नींबू रखे गए हैं, उस थैले में से संतरा निकाले जाने की प्रायिकता क्या होगी। देखिए प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी यह आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट यहाँ से एक प्रश्न आएगा प्रायिकता से, तो प्रायिकता आप लोग सभी को बना लीजिएगा और एक बार जरूर देख लीजिएगा क्योंकि प्रायिकता आपके एग्जाम में छपने ही वाला है, ठीक है। तो एक थैले में दस नींबू रखे गए हैं, उस थैले में से संतरा निकाले जाने की क्या प्रायिकता। देखिए प्रोबेबिलिटी जो होती है एक संभावना है, तो आप देखिए यहाँ पर थैला में रखा गया है नींबू और निकालने के लिए बोल रहा है संतरा, क्या यह संभावना है? यह नींबू है और उसमें से थैला निकालना, निकाला जा सकता है? नहीं निकाला जा सकता है। तो जो घटना उसमें नहीं घट सकती, यानी नींबू, नींबू निकालने की घटना संभव थी लेकिन संतरा निकालने का घटना संभव नहीं है, ठीक है। तो जो जो घटना यहाँ घटित नहीं हो सकती है उसको हम लोग कहते हैं असंभव घटना। क्या कहते हैं उसको? असंभव घटना, यानी नींबू में से संतरा नहीं निकाला जा सकता, यह असंभव घटना है। और असंभव घटना की प्रायिकता याद रखिएगा हमेशा जीरो होता है। क्या होता है? जीरो। असंभव घटना की प्रायिकता हमेशा जीरो होता है, इसलिए इसका राइट आंसर जीरो होगा। और ये इसमें दिया हुआ है, बी में दिया हुआ है, यही इसका राइट आंसर है। असंभव घटना की प्रायिकता क्या होता है? जीरो होता है, ठीक है। देखिए असंभव घटना की प्रायिकता जीरो होता है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर जो हमारे साथ जुड़े हैं उनके लिए नोट्स बने हुए हैं, नोट्स आप सभी को देख लीजिएगा। यहाँ पर थैले में केवल नींबू रखा गया, रखा गया है, संतरा है ही नहीं, इसलिए थैले में से संतरा नहीं निकाला जा सकता है। यह असंभव घटना है और असंभव घटना की प्रायिकता हमेशा जीरो होती है। सूत्र भी यहाँ पर देखिए हमने लिख दिया है कि असंभव घटना की प्रायिकता जीरो होती है। चलिए इसी पर आधारित एक और प्रश्न है, आप जल्दी जल्दी इसका कमेंट कीजिएगा बना करके क्या कुछ इसका आंसर आपका आया। एक थैले में दस लाल गेंद है, पांच पीली गेंद है, उस थैले में से हरे गेंद निकाले जाने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, ठीक है। एक थैला था जिसमें लाल गेंद है दस गो, पाँच गो पीला गेंद है, और आपको निकालना क्या है, हरा गेंद की प्रायिकता क्या होगा आप बताएंगे, एक बट्टे पंद्रह, पाँच बट्टे पंद्रह, जीरो या कोई नहीं, ठीक है। तो थैले में लाल और पीले गेंद निकाले जा सकते हैं, हरे गेंद निकाले नहीं जा सकते हैं, नहीं निकाला जा सकता है, यह असंभव घटना है। और असंभव घटना की प्रायिकता क्या होती है, जीरो होती है, इसलिए राइट आंसर इसका जीरो हो जाएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। असंभव घटना है जिसकी प्रायिकता जीरो होगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, थीटा बराबर तीस डिग्री हो तो टू कोस टू थीटा का मान ज्ञात करें, ठीक है। टू कोस टू थीटा का मान ज्ञात करें। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर क्या होगा। थीटा बराबर तीस डिग्री है तो टू कोस टू थीटा का मान क्या होगा, वन होगा, माइनस वन होगा, वन बाई टू होगा या कोई नहीं होगा। क्या होगा इसका आंसर? देखिए टू कोस टू थीटा तो टू इंटू थीटा, थीटा का मान हमको तीस डिग्री दिया हुआ है, यहाँ पर तीस डिग्री रख लेंगे। अब क्या होगा, तो टू कोस और दो से तीस में गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, साठ डिग्री, ठीक है। अब कोस साठ डिग्री का मान आपको याद होना चाहिए। तो देखिए आप एग्जाम में जा रहे हैं तो आप त्रिकोणमिति अनुपात वाले जो मान है उसको जरूर याद करके जाइएगा एग्जाम में, ठीक है, क्योंकि यहाँ से एक प्रश्न आपका रहेगा। हो सके कि जितना हो सके आप स्कोरिंग करने का प्रयास करें, जितना हो सके बढ़ने का प्रयास करें, ये नहीं कि हम इसको नहीं देखेंगे, ठीक है। अगर हो सकता है तो आप जरूर देख लीजिएगा। तो टू कोस साठ डिग्री हो गया। अब यहाँ पर टू इंटू कोस साठ डिग्री का मान कितना होता है, वन बाई टू होता है। कितना होता है, वन बाई टू होता है। अब टू और टू क्या होगा, कट जाएगा, बचेगा आपके पास वन, और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो वन किस में है, इसमें है, ठीक है, तो वन इसमें हो गया। चलिए अगला देखिएगा, तो इसका राइट आंसर यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए जो नोट्स लेते हैं उनके लिए बना हुआ है। नेक्स्ट है, यदि बहुपद यदि बहुपद पी एक्स बराबर x square plus seven x plus ten के शून्यक अल्फा और बीटा हो तो अल्फा इंटू बीटा का मान क्या होगा? आपको बताना है कि अल्फा इंटू बीटा का मान क्या होगा, ठीक है। देखिए, आप बहुपद हो चाहे द्विघात समीकरण हो, आप यहाँ पर देखे हैं मूलों का योगफल अल्फा प्लस बीटा बराबर फॉर्मूला क्या होता है, माइनस बी बाई ए। ये दोनों के लिए चलता है, चाहे वो द्विघात बहुपद हो या द्विघात समीकरण हो। और अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है, तो आप जानते हैं होता है सी बाई ए, ठीक है। ये दोनों फॉर्मूला को याद रखिएगा, alpha plus beta minus B by A, alpha into beta C by A. इसको हम लोग कहते हैं शून्यकों का योगफल। अगर बहुपद में देखेंगे तो इसको कहेंगे शून्यकों का योगफल और इसको कहेंगे शून्यकों का गुणनफल। अगर द्विघात समीकरण में चलेंगे तो इसको यहाँ पर क्या कहेंगे, द्विघात समीकरण के मूलों का योगफल और मूलों का गुणनफल। ओके, तो चलिए अब आपको दिमाग में आ गया, हमसे पूछा अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा इंटू बीटा बराबर फॉर्मूला आपके दिमाग में होना चाहिए कि सी बाई ए होता है, ठीक है, सी बाई ए हो गया। अब इस समीकरण में है, इसी में ए बी और सी छिपा हुआ रहता है। देखिए एक्स स्क्वायर के साथ जो गुणांक में होगा वो ए होगा, तो एक्स स्क्वायर के साथ गुणांक में यदि कुछ नहीं है तो आपका ए का मान कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। यदि कुछ नहीं है तो वन है, अगर कुछ दिया हुआ है तो ही रखिएगा। अब एक्स के साथ जो लगा हुआ है वो क्या चीज़ है, बी है, तो बी का मान कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, और बाकी जो राशि है वो सी है, ठीक है। तो यानी यहाँ पर ए का मान वन हो गया, बी का मान आपका कितना हो गया, तो ए का मान देखिए वन हो गया, बी का मान सेवन हो गया और सी का मान टेन हो गया, यही हो गया ना। तो alpha into beta, alpha into beta बराबर क्या होता है, सी बाई ए होता है। सी कितना होता है, दस होता है, और ए कितना है, वन है, यानी दस बाई वन, ठीक है, दस by one, C by A है अल्फा इंटू बीटा, तो टेन बाई वन, यानी इसका आंसर कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, और यही आपका राइट आंसर होगा। तो है कहाँ पर टेन, ए, ए में देखिए टेन दिया हुआ है, टेन ही इसका राइट आंसर होगा। तो बस संख्या का माध्य सोलह है, उनमें से एक संख्या हटा दी जाती है तो उसका माध्य सत्रह हो जाता है। हटाई गई संख्या है आपसे पूछा जा रहा है। यह एम वी वी आई प्रश्न हुआ और यह जे एस एस सी में पूछा गया प्रश्न है, झारखंड में आए हुए प्रश्न है। तो आप भी झारखंड के किसी एग्जाम, चाहे जेटेट की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आकलन की तैयारी कर रहे हैं, sahayakk aachary की तैयारी कर रहे हैं या जे एस एस सी की तैयारी कर रहे हैं, तो आपका मैथ से जो सिलेबस है वो J C R T text book का क्लास टेन तक का है और वही हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं। तो आप सिक्स टू टेन तक का पूरा नोट्स पीडीएफ यहाँ से परचेज कर लीजिएगा और पढ़ना कभी नहीं भूलिएगा। मैथ में आपका हंड्रेड परसेंट स्कोरिंग होगा। देखिए इसको कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम लोग देखिए जानते हैं कि माध्य बराबर होता क्या है। सबसे पहले फॉर्मूला जानते हैं, माध्य बराबर होता है अंकों का कुल योग। क्या होता है? अंकों का कुल योग बटे अंकों की कुल संख्या, यही तीन चीज होता है। तो देखिए यहाँ छह संख्या यानी संख्या दिया हुआ है, अंकों की कुल संख्या कितनी है? छह है, और यहाँ पर माध्य दिया हुआ है, ठीक है, छह संख्या का माध्य कितना है? सोलह है। तो माध्य बराबर और अंकों का कुल योग ऊपर हो जाएगा, तो अंकों का कुल योग कितना हो जाएगा? तो सोलह गुने छः हो जाएगा, सोलह गुने छः बराबर हो जाएगा छियानवे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले कर देंगे छः संख्या का माध्य सोलह है, तो ये जो छः संख्या हुआ उसके अंकों का कुल योग कितना हो जाएगा? जब छः संख्या साथ में होगा तब तो उसका कुल हो जाएगा, अंकों का कुल योग आप जब निकालेंगे तो हो जाएगा छः गुने सोलह यानी छियानवे हो जाएगा, ठीक है। यानी जब छः संख्या है तो उसका कुल योग कितना हो गया आपका? छियानवे। लेकिन नेक्स्ट बार करें कि उनमें से एक संख्या हटा दी गई, अगर हटा दी जाती है, ठीक है, तो एक संख्या हटा दिया गया तो बचा आपके पास कितना संख्या? पाँच, और उसका माध्य देखिए दिया हुआ है कितना? सत्रह। तो ये अंकों का जब पांच संख्या है तो उसके अंकों का कुल योग कितना हो जाता है? पाँच गुने सत्रह, सत्रह पचे पचासी, ठीक है। तो देखिए छः संख्या का योग दिया हुआ है छियानवे और पांच संख्या का योग आ गया आपको पचासी, तो जो संख्या हटाया गया है उसको आप क्या कीजिएगा? घटा दीजिए। तो छः संख्या का योग में से पांच संख्या का योग घटाइएगा तो छः संख्या का योग कितना आ गया? छियानवे, और पांच संख्या का जो योग किए तो कितना आ गया? पचासी। अब छियानवे में से जब आप पचासी घटाते हैं तो आपको बचता है ग्यारह, तो यही जो है आपकी हटाई गई संख्या होगी। तो इस तरह से आप देखिए कम समय में इस तरह से बना सकते हैं। और विशेष जिनको डीपली चाहिए तो वो हमारा यहाँ से पीडीएफ परचेज करना नहीं भूलेंगे, क्योंकि जो भी पीडीएफ के लिए जुड़े हुए हैं, जो यहाँ पर क्लास करके तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए सारा नोट्स बना हुआ रहता है। और उसके बाद भी यदि समझ में नहीं आती है तो आप यहाँ पर कॉल से क्लास कर सकते हैं ऑफलाइन के जैसा हमसे संपर्क करके। तो देखिए ये तो हमने बना दिया, इसका आंसर ग्यारह हुआ। अब नीचे जो उनको डीप में जाना हो, जिनको डीपली जाना है, उनके लिए देखिए यहाँ पर बना हुआ है छः संख्या का माध्य, ये पूरा निकाला गया है जिस तरह से सिस्टमेटिक आपका बनता है। तो आप सभी पीडीएफ लेकर के इसको बना लीजिएगा। तो इस तरह से यहाँ पर है, देखिए यहाँ पे बेसिक भी दिया गया है और ट्रिक भी दिया गया है, आप कैसे निकालेंगे। तो math की बहुत ही अच्छी तैयारी आपकी हो जाएगी, चाहे सोशल science हो, सभी सब्जेक्ट का यहाँ पर तैयारी चल रहा है। अगला है बिंदु छः आठ की दूरी मूल बिंदु से कितनी होगी। बिंदु छः आठ की दूरी मूल बिंदु से कितनी होगी, याद रखिएगा, ठीक है। ये भी प्रश्न आपके जेएसएससी के पूछे गए प्रश्न है और आपको तो हमने बताया भी है कोऑर्डिनेट यानी जिसको हम लोग कहते हैं निर्देशांक ज्यामिति, जो क्लास टेंथ का है, आप जरूर पढ़ के अपने एग्जाम में जाइएगा। और नहीं पढ़ पाते हैं, नहीं समझ आता है, तो आपके लिए हम यहाँ पर तैयारी करवा रहे हैं सारा नोट्स पीडीएफ जो अब तक जेएसएससी का यानी jharkhand में प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। तो देखिए बिंदु छः आठ की दूरी मूल बिंदु से कितनी होगी, ठीक है। आप याद रखिएगा किसी का भी मूल बिंदु क्या होता है बताइए, मूल बिंदु होता है जीरो जीरो। मूल बिंदु क्या होता है? जीरो जीरो। तो यहाँ मूल बिंदु से होगी, ठीक है, दूरी निकालना है तो दूरी सूत्र आप जानते हैं, दूरी सूत्र आपको इसके पहले वाले वीडियो में हमने बताया है। दूरी सूत्र बराबर होता है X two minus X one का होल स्क्वायर प्लस होता है Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो इसमें देखिए एक बिंदु जो हो गया आपका छः आठ और दूसरा बिंदु क्या हो गया जीरो जीरो। तो हम यहाँ पर छः में से जीरो घटा लेंगे, आठ में से जीरो घटा लेंगे तो क्या हो गया छः में से जीरो तो छः का स्क्वायर और आठ में से जीरो तो आठ के स्क्वायर। इसलिए देखिए इसका फॉर्मूला याद रखिएगा, कभी भी मूल बिंदु से अगर दूरी पूछ दिया जाए तब किससे पूछ दिया जाए, मूल बिंदु से। और फार्मूला जब याद नहीं होता तो आप एक ही फार्मूला याद रखिएगा कि ये ए है, ये इसका एक्स वन वाई वन हो गया, अगर ये बी है मूल बिंदु, मूल बिंदु जीरो जीरो हो गया तो दूसरा का मूल बिंदु है ये ए और ये बी, तो इससे दूरी सूत्र से आप निकाल दीजिएगा तो भी आपका आंसर वही आएगा, ठीक है। तो मूल बिंदु से दूरी का सूत्र क्या होता है, तो देखिए होता है under root X, under root X का स्क्वायर, ठीक है, और प्लस क्या हो जाएगा वाई का स्क्वायर कर दीजिएगा, जो आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ये शुरू वाला क्या होता है एक्स होता है और बाद वाला क्या होता है वाई होता है। जब भी निर्देशांक आप लीजिएगा तो निर्देशांक में इस तरह से लिखा जाता है एक्स और वाई, यानी पहला यहाँ जो भी संख्या दिया जाएगा वो आपका एक्स का वैल्यू होगा और जो यहाँ दूसरी संख्या दिया जाएगा दूसरा बार वो वाई का होता है, ठीक है। तो ये सिंगल है इसलिए इसको एक्स वाई लिए, अगर दो गो रहेगा तो इसको एक्स वन वाई वन और अगला को एक्स टू वाई टू हम लेते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर तो अंडर रूट छः का स्क्वायर प्लस अंडर रूट आठ का स्क्वायर, छः का स्क्वायर कितना होता है छत्तीस और आठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा चौंसठ। छत्तीस और चौंसठ को जब आप जोड़ेंगे तो कितना होगा एक सौ, और एक सौ का वर्गमूल आपको कितना हो जाएगा दस हो जाएगा। देखिए वर्गमूल आपको याद रखना है और वर्ग कम से कम तीस तक का तो पक्का वर्ग याद रख लीजिए। जब वर्ग याद रहेगा तो आपको वर्गमूल भी निकल जाएगा, वर्गमूल याद करने की आवश्यकता नहीं है, वर्ग याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे नीचे ये बनाए हुए प्रश्न है, आपको इस तरह से बना बनाया पीडीएफ मिलता है जिसमें पूरा जो है प्रैक्टिस सेट आपको उसका सॉल्यूशन साथ में मिलता है। डेली यहाँ पर क्लास चल रहा है तो आप लोग लेट नहीं करेंगे क्योंकि परीक्षा जो भी है, चाहे आप sahayakk aachary का है, चाहे जेटेट का है, चाहे आकलन का है, सभी का जून में यहाँ पर एग्जाम हो जाएगा, इसलिए आप सभी अभी कभी जरूर जुड़ जाइएगा। नहीं जुड़ रहे हैं तो आपका नुकसान हो रहा है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, ये आया हुआ था, निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या, आपको पता करना है कि इसमें कौन सी अभाज्य संख्या है, ठीक है। तो अभाज्य संख्या और भाज्य संख्या दो संख्या के बारे में आप क्लियर याद रखिएगा, अभाज्य संख्या और एक होती है अभाज्य संख्या। तो अभाज्य संख्या वैसी संख्या होती है जो दूसरे किसी और से नहीं कटती है, सिर्फ अपने ही अंकों से कटती है, सिर्फ अपने ही से कटती है, तो वो अभाज्य संख्या होती है, दूसरा किसी भी अंक से नहीं कटेगी। अगर दूसरा किसी अंक से कट रही है तो वो भाज्य संख्या है। तो हम लोग चेक करेंगे, इसमें अगर आठ को चेक करेंगे तो आठ देखिए एक से भी भाग लगता है, दो से भी भाग लगता है, चार से भी लगता है, आठ से भी लगता है। तो यह अपने छोड़ करके, आठ को छोड़ करके बाकी अन्य से कट रही है, इसलिए यह कौन सी संख्या है, भाज्य संख्या है। चलिए नौ की चर्चा करेंगे तो नौ देखिए किससे कट रहा है, एक से भी कट रहा है, तीन से भी कट रहा है, नौ से, यानी अपने छोड़ करके अन्य किसी से भी कटे तो वो क्या है आपका यहाँ पर भाज्य संख्या है। तो ये नौ क्या है आपका भाज्य संख्या है। चलिए अब देखते हैं ग्यारह, ठीक है, ग्यारह को चेक करते हैं तो एक और ग्यारह, तो ग्यारह सिर्फ और सिर्फ किससे कट रहा है, ग्यारह से, एक से सभी संख्याएं कटती है, इसलिए एक का यहाँ पर जिक्र नहीं करेंगे। यानी वैसी संख्या जो एक
और अपने से स्वयं कटती है तो वही अभाज्य संख्या होती है। अगर इस तरह से आप देखेंगे तो ठीक है। तो यहाँ पर ग्यारह सिर्फ ग्यारह से ही कट रहा है, इसके अलावा किसी और से नहीं कट रहा है। एक तो सभी से कटते है, इसलिए एक को नहीं लेना है आपको, ठीक है। इसलिए यह क्या कौन सी संख्या हो जाएगी, अभाज्य संख्या हो जाएगी। तो ये अभाज्य संख्या हो गया। चलिए देखिए नोट्स नीचे बने हुए हैं, आपको पूरा यहाँ पर देखिए परिभाषा लिखा हुआ है, क्योंकि आप जब वीडियो देखते हैं तो आप उससे अगर चाहिए कि हम नोट्स बनाए तो नहीं बन पाता है, इसलिए यहाँ पर हम आपके लिए क्या करते हैं, जो हमारे साथ जुड़ करके फी से तैयारी करते हैं उनको हम यहाँ पर पीडीएफ दे देते हैं, जिसमें सारा चीज़ बना हुआ रहता है, आपको मेहनत करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अगला प्रश्न है और एम बी वी आई प्रश्न है और अब तक जे एस एस सी में दो बार पूछा गया प्रश्न है। दो वृत्तों की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, आपको बताना है। दो वृत्त की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, ठीक है। प्रश्न आए हुए हैं। देखिए यहाँ पर दो वृत्त है, मान लीजिए ये दो वृत्त हैं ना, इनकी त्रिज्या, एक का त्रिज्या कितना है, एक का त्रिज्या दो सेंटीमीटर है और दूसरे का त्रिज्या तीन सेंटीमीटर, ठीक है। तो उनके क्षेत्रफल, तो हम पहला वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे तो क्या होगा, पाई आर स्क्वायर, और दूसरा वृत्त का क्षेत्रफल, तो यहाँ दो गो त्रिज्या हो गया तो एक को आर वन मान लीजिएगा और दूसरा का त्रिज्या हो गया तो उसको आप are to मान लीजिएगा, तो पाई are to का होल स्क्वायर हो गया। पाई आर वन यहाँ कीजिएगा तो देखिए पाई पाई आपका क्या हो गया, कट गया आर वन, आर वन यानी पहले वृत्त का त्रिज्या कितना है दो, तो ये हो गया दो का स्क्वायर, अनुपात है तो अनुपात, ये तीन, तो ये क्या हो गया तीन का स्क्वायर, ठीक है। दो का स्क्वायर कितना हो गया तो ये चार हो गया और तीन का स्क्वायर कितना हो गया नौ हो गया, यानी चार अनुपात नौ इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आप दोनों वृत्त को अलग अलग, अगर तीन को रहेगा तो तीनों को इसी तरह से आप कर दीजिएगा। प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, यहाँ पर बना हुआ है, देखिए जो नोट्स यहाँ पर परचेज किए उनके लिए सभी बने हुए हैं, सारा सोल्यूशन बना हुआ है। इसके बाद भी दिक्कत होता है तो आप हमसे फ़ोन करके पूछ लीजिएगा, सारा कुछ बना हुआ है। चलिए अगला देखिएगा, भाज्य बराबर डॉट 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 गुने भागफल प्लस शेष क्या होगा आपको बताना है। ये भी प्रश्न ऑब्जेक्टिव का पूछा गया है। भाजक, महत्तम समावर्तक, लघुत्तम समावर्तक या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए यूक्लिड विभाजन या भाग का नियम सब लोग जानते हैं क्या होता है, भाज्य बराबर भाजक, क्या होता है, भाज्य बराबर भाजक गुने भागफल और प्लस क्या होता है, शेष होता है, ठीक है। तो यही आपका होगा भाजक, यानी इसका आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, भाजक हो जाएगा। यहाँ पर क्या भराएगा, भाजक भराएगा, ठीक है। तो भाज्य बराबर भाजक गुने भागफल प्लस शेष होता है। ओके, चलिए अगला, दो वृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात चार अनुपात एक है। दो वृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात चार अनुपात एक है तो उनकी त्रिज्या का अनुपात क्या होगा। देखिए अभी जस्ट उसका अपोजिट प्रश्न था, अब क्या दिया गया है, क्षेत्रफल दिया हुआ है तो उनकी त्रिज्या का अनुपात क्या होगा, यही है ना। तो हम उसी फार्मूला पर लेकर के चलेंगे, ठीक है। तो क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, क्षेत्रफल का अनुपात दिया हुआ है तो पहले वृत्त का क्षेत्रफल, पहले वृत्त का क्षेत्रफल और यहाँ पर हो गया ये दूसरे वृत्त के क्षेत्रफल हो गया। और यहाँ पर क्या हो जाता है देखिए, तो पहले वृत्त के लिए हम लिखते हैं पाई आर वन स्क्वायर और दूसरे वृत्त के लिए लिखते हैं पाई are to square, यही लिखते हैं ना। देखिए अब यहाँ पर हमको क्षेत्रफल दिया हुआ है, क्षेत्रफल क्या किया हुआ है, दिया हुआ है, तो यहाँ पर क्षेत्रफल का मान रखेंगे चार और दूसरे का रखेंगे एक, बराबर यहाँ पर हो जाएगा
पाई आर वन स्क्वायर और बट्टा pi r two square, pi pi cut जाएगा, यानी आर वन स्क्वायर बट्टे are to square होगा। देखिए यही होगा आर वन स्क्वायर ना और बट्टे are to square बराबर हो जाएगा चार अनुपात एक। अब क्या करेंगे हम, दोनों पर स्क्वायर है इसलिए R one by R two का स्क्वायर हम लिख सकते हैं और बराबर कितना हो जाएगा, चार अनुपात एक हो जाएगा। अब क्या करेंगे, अगर स्क्वायर हम हटाते हैं, यहाँ से स्क्वायर हटाते हैं तो इधर क्या बैठेगा, रूट बैठेगा, यानी हम क्या कर सकते हैं तो R one by R two बराबर चार अनुपात एक का इसको हम रूट बैठा देंगे, यानी वर्गमूल। अब आप चार का वर्गमूल निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, और एक का वर्गमूल निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, तो दो अनुपात एक इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, दो अनुपात एक आपका किसमें दिया हुआ है, सी में दिया हुआ है, इसलिए सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए इस तरह का प्रश्न एकदम बार बार आपका जो है jharkhand में पूछा जा रहा है। और मैथ्स के लिए तो आप हंड्रेड परसेंट समझिए कि यहीं से आ रहा है, आपको लूसेंट ये सब पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक से आ रहा है तो आपको यहाँ पर जेसीईआरटी का हंड्रेड परसेंट कलेक्शन आपको मिलेगा, जो कि एग्जाम में हंड्रेड परसेंट भिड़ेगा भी। तो आप यहीं से सारा नोट्स और पीडीएफ परचेज करके मैथ्स के लिए जरूर पढ़िएगा। ठीक है, चलिए जो नोट्स के लिए है उनके लिए देखिए डिटेल्स बने हुए हैं, आप अगर नहीं बना पाएँ तो यहाँ पर देखिए डिटेल्स बना हुआ है, इसके बाद भी दिक्कत है तो आप समझ लीजिएगा आगे यहाँ करके। देखिए दोनों का फॉर्मूला भी यहाँ पर लिखा हुआ है, किस तरह से जब त्रिज्या दिया रहेगा तो और क्षेत्रफल दिया रहेगा तो हम लोग निकालेंगे।
परिधि और क्षेत्रफल का अनुपात है, क्या होगा, आर अनुपात टू होगा, टू आर अनुपात वन होगा, टू अनुपात आर होगा, या कोई नहीं, क्या होगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कैसे बनेगा। सबसे पहले फॉर्मूला को आप लोग याद रखिएगा, वृत्त की परिधि और क्षेत्रफल का अनुपात। तो वृत्त की परिधि, देखिए इसी को परिमाप भी कहा जाता है, कभी कभी भुलवाता है परीक्षा में। वृत्त की परिधि और यहाँ पर वृत्त का क्षेत्रफल, इसका अनुपात आपसे पूछा है। ठीक है, वृत्त की परिधि क्या हो गया, टू पाई आर, और वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो गया, पाई आर स्क्वायर. ठीक है, अब देखिएगा टू पाई आर हमने लिख दिया और नीचे पाई आर स्क्वायर को हम लिख सकते हैं पाई और आर स्क्वायर को लिख सकते हैं दो बार आर इंटू आर. आर से आर कैंसिल हो गया, पाई से पाई कैंसिल हो गया, यानी ऊपर बच गया दो, तो दो अनुपात नीचे बच गया आर, तो दो अनुपात आर होगा इसका आंसर। ठीक है, तो देखिए बहुत जल्दी बन जाते हैं, समय बहुत कम लगता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ आपको याद होना चाहिए। इसका, इसका भी राइट आंसर सी होगा, टू अनुपात आर होगा। जरूर एग्जाम में परचम लहराने के लिए अभी अभी चैनल को ज्वाइन कीजिए और यहाँ से सारा नोट्स पीडीएफ परचेज कर लीजिए, और जो भी दिन क्लास बची है उसको क्लास को कर लीजिए अटेंड। यहाँ से देखिए आपका फिक्स जो है मार्क्स उठना ही उठना है, इसमें कोई शक आप नहीं रखिएगा। चलिए R square plus seven S plus T और five R plus two S का योगफल है, आए हुए प्रश्न है और इस तरह का प्रश्न आपको जो है अलजेब्रिक से एक प्रश्न पूछा ही जा रहा है आपके एग्जाम में। क्या होगा, six R square plus seven S plus T, five R square plus nine S plus T, six R square plus nine S plus T या कोई नहीं। ठीक है, चलिए इसको सोल्यूशन करके हम देख लेते हैं। क्या करा, R square plus seven S plus T और किसको जोड़ना है, फाइव आर फाइव आर स्क्वायर, ठीक है, क्या है, five R square plus two S. एक बार देख लेते हैं, R square plus seven S plus T और फाइव आर स्क्वायर. तो देखिए आर स्क्वायर के समान जाति के सामने समान जाति को लिखा जाता है five R square plus two S. अब कुछ नहीं है, इसको जोड़िएगा तो एक आर स्क्वायर क्या गो है, एक गो, और ये आर स्क्वायर क्या गो है, पाँच गो। तो आर स्क्वायर वाला सेम ग्रुप से जुटेगा तो पाँच और एक कितना हो जाएगा, छः, यानी आर स्क्वायर छः गो हो जाएगा। और एस वाला देखिए इसमें सात गो है, एस वाला दो गो है, तो सात और दो नौ, एस वाला नौ गो हो जाएगा। और टी सिंगल है इसलिए टिंगल सिंगल रह गया, यानी six R square plus nine S plus T इसका आंसर होगा। तो सिक्स एक R square plus nine S plus T किसमें है, सी में है, इसलिए इसका राइट आंसर सी हो गया। अब बाकी नीचे देखिए आप लोगों के लिए यहाँ पर सॉल्व करके बना भी दिया गया है, जिनका मैथ ज़्यादा वीक है वो यहाँ से ट्राई कर लेंगे, बाकी कॉल कर लेंगे, ठीक है। चलिए, एक आयत की लंबाई चौड़ाई की दुगनी है, लंबाई चौड़ाई का मान क्या होगा यदि उसका क्षेत्रफल 32 मीटर स्क्वायर है। मेंसुरेशन को तो छोड़ के मत जाइएगा, मेंसुरेशन से एक प्रश्न आपका एक नहीं, यहाँ पर तीन चार प्रश्न मेंसुरेशन से आएगा, इसलिए मेंसुरेशन को पढ़ के ही जाइएगा, ठीक है। चलिए इसको बना लेते हैं। आयत की लंबाई जो है चौड़ाई की दुगनी है, चौड़ाई की दुगनी है, तो चलिए चौड़ाई को एक्स यदि मानते हैं तो लंबाई कितना हो जाएगा बताइए, दुगनी मतलब दो से गुना कीजिएगा टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। और क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, क्षेत्रफल देखिए दिया हुआ है बत्तीस मीटर स्क्वायर, बत्तीस मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो क्षेत्रफल मेरा दिया हुआ है बत्तीस मीटर स्क्वायर दिया हुआ है। और आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, तो लंबाई गुने चौड़ाई होता है, बराबर बत्तीस मीटर स्क्वायर हो गया। अब लंबाई देखिए आपके पास टू एक्स था और चौड़ाई कितना था, एक्स था, बराबर हो जाता है बत्तीस मीटर स्क्वायर। टू एक्स में एक्स से गुना करेंगे तो मेरा आता है कितना, टू एक्स स्क्वायर आता है, कितना आता है, टू एक्स स्क्वायर बराबर बत्तीस हो गया। अब टू से ये बत्तीस सोलह बार में कट गया, एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो गया सोलह, और एक्स बराबर क्या होगा, तो जब देखिए इधर से रूट हटाइए, जब स्क्वायर हटाइएगा ना तो बाएं से दाहिने तरफ बॉर्डर पार करेगा तो रूट बैठता है, ठीक है। तो सोलह पर रूट बैठेगा, रूट सोलह, इसलिए एक्स का मान प्लस माइनस फोर हो गया। तो एक्स आपका क्या निकल गया, एक्स आपका चौड़ाई निकल गया, ठीक है। एक्स क्या था, चौड़ाई था, तो चौड़ाई आपका हो गया चार, और लंबाई कितना था, टू एक्स था, तो टू गुने एक्स, दो गुने चार यानी आठ कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, लंबाई और चौड़ाई पूछा था तो लंबाई आठ होगा और चौड़ाई चार होगा, ठीक है, आठ और चार होगा, आठ चार किस में है, सी में है, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ बना भी दिए हैं आपको, आप देख लीजिएगा। यदि थीटा बराबर 90 डिग्री, क्या पूछा है, यदि थीटा बराबर 90 डिग्री तो sine theta minus cos theta का मान क्या होगा, जीरो, एक, दो या कोई नहीं, ठीक है। चलिए इसको भी बना के देख लेते हैं। तो यहाँ पर थीटा बराबर 90 degree sine theta minus cos theta, तो sine theta minus cos theta बराबर क्या होगा, तो साइन और थीटा के जगह पर देखिए 90 डिग्री बैठा दीजिएगा, तो साइन 90 डिग्री और माइनस कोस 90 डिग्री कर दीजिएगा, ठीक है। साइन 90 डिग्री का मान वन होता है और कोस 90 डिग्री का मान जीरो। वैल्यू जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक है, वैल्यू जरूर याद कर लीजिएगा। त्रिकोणमिति अनुपात का जीरो का तीस, पैंतालीस, साठ और नब्बे, इतना से प्रश्न रहेगा ही रहेगा, तो आप लोग इसका वैल्यू याद कर लीजिएगा। अगर आपको वैल्यू याद करने में समझने में दिक्कत होगा तो आप हमको कमेंट कीजिएगा, हम आपको उसका वैल्यू याद करने के लिए बहुत ही शॉर्ट ट्रिक बता देंगे, ठीक है।
वन माइनस जीरो बराबर वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। वन के
एलोरा में निर्मित कैलाश मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? एक हजार एक बार आया हुआ प्रश्न, कहाँ मिलेगा? कहीं नहीं मिलेगा। कृष्ण प्रथम, नागार्जुन, कृष्ण द्वितीय या कोई नहीं। तो महाराष्ट्र के एलोरा में निर्मित कैलाश मंदिर का निर्माण जो है आपको कृष्ण प्रथम के द्वारा करवाया गया था। देखिए नोट्स जो लिए उनके लिए लिखा हुआ है, राष्ट्रकूट के राजा कृष्ण प्रथम के द्वारा महाराष्ट्र के एलोरा मंदिर का निर्माण कराया गया है। इसमें भगवान शिव की मूर्ति है। एलिफेंटा की गुफा किसके द्वारा निर्मित कराया गया? राष्ट्रकूट, चंदेलो, पल्लवो या कोई नहीं। तो यहाँ पर एलिफेंटा के गुफा का निर्माण जो है राष्ट्रकूट शासकों का दर, कर, के द्वारा करवाया गया। लिंगराज मंदिर कहाँ स्थित है? जेएसएससी में पसीना छुड़ा दिया है जी, एक हज़ार एक बार आ रहा है बार बार लिंगराज मंदिर याद रख लीजिएगा। भुवनेश्वर, बिहार, पश्चिम बंगाल या उत्तर प्रदेश। तो कहाँ पर है? भुवनेश्वर उड़ीसा में स्थित है। एकदम इसको गांठ बांध लीजिएगा, एग्जाम में छप रहा है ना। लिंगराज मंदिर का निर्माण ग्यारह सौ ईस्वी में गंग शासकों के द्वारा करवाया गया था। कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? एकदम देखिए कहाँ से मिल रहा है, क्लास सेवन एक्सरसाइज पाँच जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक, और कहाँ से आप पढ़ रहे हैं तो प्रैक्टिस सेट लेके किसका किसका, ठीक है। तो छोड़िए, अभी भी जब पच्चीस दिन समय है, और पेपर थ्री को एकदम यहाँ पर छाप दीजिएगा जा करके, तो यही से जुड़ करके पढ़िएगा। कोणार्क के सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बिहार और उत्तर प्रदेश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। देखिए यहाँ पर है, इस मंदिर का निर्माण नरसिंह देव प्रथम के द्वारा बारह सौ अड़तीस से बारह सौ चौंसठ द्वारा कराया गया था। यह मंदिर भगवान सूर्य को समर्पित है और इसमें सात घोड़ों द्वारा रथ को खींचते हुए दिखाया गया है। एकदम इसको याद रखिएगा, इसलिए यह नोट्स हमने बना दिया है कि यहाँ से भी प्रश्न आता है कि सात घोड़ों के रथ को खींचते हुए किसमें दिखाया गया है। दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? अभी तक जेएसएससी में प्रश्न छोड़बे नहीं किया है, जौने में जाइए तौने में ही छपिए जा रहा है। दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान के माउंट आबू या कोई नहीं। तो दिलवाड़ा का मंदिर जो है वो आपका राजस्थान के माउंट आबू में स्थित है। देखिए इसका क्या नोट्स लिखा गया है, राजस्थान के माउंट आबू में स्थित है दिलवाड़ा का जैन मंदिर। इसका निर्माण सोलंकी शासकों द्वारा करवाया गया और यह मंदिर जो है सफ़ेद संगमरमर से निर्मित है। प्रश्न आता है, राज राजेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? <clears throat> तिमल, तमिलनाडु, बिहार, उड़ीसा। तो राज राजेश्वर मंदिर जो है तमिलनाडु में स्थित है। राज राजेश्वर मंदिर या बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया? ये दोनों आए हुए प्रश्न है। राजराज प्रथम, राजराज द्वितीय, राजराज तृतीय, कोई नहीं। तो राजराजेश्वर मंदिर का निर्माण जो है राजराज प्रथम के द्वारा करवाया गया है। राजराजेश्वर मंदिर तमिलनाडु के तंजौर में स्थित है। इसका निर्माण चोल शासक राजराज प्रथम ने करवाया था। इसे बृहदेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है।
विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? विजय स्तंभ, विजय स्तंभ 1001 बार पूछा जाने वाला प्रश्न, चित्तौड़गढ़, मेहरौली, बिहार या कोई नहीं। तो विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? चित्तौड़गढ़ में स्थित, स्थित है। विजय स्तंभ तो चित्तौड़गढ़ और कहाँ पड़ता है? राजस्थान में पड़ता है। और किसको बनाया है? तो मेवाड़ शासक राणा कुंभा ने बनवाया है। कौन बनवाया है? मेवाड़ शासक राणा कुंभा ने बनवाया है। कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसने प्रारंभ किया? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन या फिरोज शाह तुगलक? तो किसने करवाया? निर्माण कार्य का प्रारंभ कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा करवाया गया और इसको लास्ट किया जाएगा तो किसके द्वारा? इल्तुतमिश के द्वारा। ठीक है, कुतुब मीनार, कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसने पूरा किया? देखिए ये भी प्रश्न आ गया, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन या कोई नहीं। तो पूरा कौन किया? यहाँ पर आपको इल्तुतमिश। तो देखिए यहाँ नोट्स है, कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने चिश्ती सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की स्मृति में शुरू कराया था और उसके निधन के बाद इल्तुतमिश ने इस कार्य को पूरा कराया। कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद आया हुआ प्रश्न है, बलबन, इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक या कोई नहीं। तो कुव्वत उल इस्लाम मंदिर, देखिए कुव्वत जैसे लिखा है कुव्वत तो याद रखिएगा कु से कुतुबुद्दीन ऐबक, कुव्वत रहेगा तो कुतुबुद्दीन ऐबक, तो कुतुबुद्दीन ऐबक इसका राइट आंसर हो जाएगा। अलाई दरवाजा का निर्माण किसने करवाया? कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश या बलबन। देखिए अलाई, अल्लाह, अलाई में स्टार्ट है अल्लाह, अल्लाह रहेगा तो याद रखिएगा अलाउद्दीन खिलजी, ये अलाई दरवाजा। देखिए इसका जो अला-, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा किस किस चीज़ का निर्माण करवाया गया, तो ओकर एक ट्रिक है, जब खाइब मलाई तब हजार किला उठाइब। एकरो ट्रिक हम आपको दे देंगे, ये अलाउद्दीन खिलजी द्वारा, खाली आप कमेंट कीजिएगा, ठीक ना। जब खा खाइब मलाई तब हजार किला उठाइब, एकरे पर पूरा अलाउद्दीन खिलजी द्वारा जो जो चीज़ का निर्माण किया गया है वो पूरा ये कंठस्थ हो जाता है। खाली आपको छोटा छोटा देखिए, हम सुबह शाम जो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़े हुए हैं उसको हिस्ट्री हम सब इसी तरह से याद करवा दे रहे हैं, चाहे वो गौतम बुद्ध के यहाँ हो, चाहे वो जैन धर्म के हो, चाहे ईसाई, सब के ऐसे हम याद करवा देंगे। आप बस जुड़ जाइएगा हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप से, डेली आपको मिलते रहेगा। बलबन का मकबरा कहाँ स्थित है? दिल्ली, राजस्थान, तमिलनाडु या कानपुर, कहाँ पर स्थित है? तो इसका कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में। बलबन का मकबरा दिल्ली में स्थित है, जिसको बलबन के द्वारा बनवाया गया था। भारत में मकबरा शैली का जन्मदाता देखिए कहाँ मिलेगा? कहीं मिलेगा, जैसे आर टी ए में ना मिलेगा। और यह प्रश्न पूछा था तो लोग कह रहे हैं कि कहाँ से आ गया, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन। अरे पढ़िए ना जा करके, जैसे आर टी पढ़ लीजिए, सब मिल जाएगा। भारत में मकबरा शैली का जन्मदाता माना जाता है किसको? तो मकबरा शैली का जन्मदाता जो है वो इल्तुतमिश को माना जाता है, इल्तुतमिश को, ठीक है। अगला है गोल गुंबद कहाँ स्थित है? कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या उत्तर प्रदेश, ठीक है। गोल गुंबद कहाँ स्थित है? तो ये आपका जो है कर्नाटक में स्थित है, याद रखिएगा। देखिए गोल गुंबद ऐसे भी आपके दिमाग में आ रहा है तो बीजापुर सर बोले थे, लेकिन बीजापुर कहाँ पड़ता है? कर्नाटक में। तो पूरा डीपली नहीं देखिएगा तो फंसीएगा। तो गोल गुंबद बीजापुर में स्थित है, बीजापुर कहाँ है? कर्नाटक में है। यह बीजापुर के सुल्तान आदिल शाह का मकबरा है, बीजापुर के सुल्तान आदिल शाह का मकबरा है। हुमायूं का मकबरा कहाँ है? हुमायूं का मकबरा कहाँ है आपको बताना है, ठीक है। आगरा, दिल्ली, तमिलनाडु या उड़ीसा? तो हुमायूं का मकबरा कहाँ है? इसका राइट आंसर होगा दिल्ली। हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया? हमीदा बानो बेगम ने, रुखसाना बेगम ने, हफजाना बानो बेगम ने या कोई नहीं? ठीक है, तो हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया? तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा हमीदा बानो बेगम ने। हुमायूं का मकबरा यह भारत का पहला मकबरा है जो दोहरी गुंबद का है। इसे ताजमहल का पूर्वगामी कहा जाता है। इस मकबरे में पहली बार चार बाग पत्ती का प्रयोग किया गया है।
के चारों परिक्रमण यानी किस गति पर करते थे? ये वृत्तीय गति यानी गोलाकार गति, वृत्तीय गति पर पृथ्वी सूर्य चारों तरफ से घूमते रहते गोलाकार रूप से, तो किस गति में चला जाएगा यहाँ पर? तो वृत्तीय गति में, यानी पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर वृत्तीय गति में चला जाएगा। बिजली के पंखे के पंखुड़ियों की गति बताइए किस प्रकार का होगा? आ, किस प्रकार का होगा? तो ये वृत्तीय गति होगा, वर्तुल गति होगा, क्योंकि गोले गोले घूमता है, घूमता है ना, तो ये वर्तुल गति या वृत्तीय गति में चला जाएगा। घड़ी के सेकेंड सुई की गति का उदाहरण है सरल रेखीय गति, वर्तुल गति, आवर्ती गति या कोई नहीं। तो किस प्रकार की घड़ी का सुई है? ये गोलाकार पाथ पर हमेशा घूमते रहता है, एक निश्चित समय में घूमते रहता है जी, तो ये वर्तुल गति होगा, नहीं तो वृत्तीय गति चला जाएगा। ठीक है, वैसी गति जिसमें वस्तुएं एक निश्चित समय अंतराल के बाद अपनी गति को दोहराती है उससे क्या कहते हैं? देखिए, अगर कोई वस्तु एक निश्चित समय अंतराल पर आगे पीछे आगे पीछे चलते रहती है तो वैसी गति को ही तो हम लोग कहते हैं आवर्ती गति। वैसी गति को क्या कहते हैं? आवर्ती गति के नाम से जाना जाता है। जैसे आप एक पेंडुलम, एक घंटी को आप रखिए या एक पत्थर को किसी बीम से बांध करके रखिए और उसको हिला दीजिए, तो क्या होता है, एक बार आगे जाएगा, फिर पीछे जाएगा, फिर आगे आएगा, निश्चित समय के अंतर आगे पीछे होते रहेगा। तो ये जो हिला रहे हैं आप इस पत्थर को एक धागे के साथ, तो ये आवर्ती गति है। या झूले की गति जी, झूला, झूला आप झूलते हैं ना, जितना स्पीड में आगे जाइएगा फिर उतना ही पीछे, फिर आगे, फिर एक निश्चित समय अंतराल में यह क्या करते रहेगा, उतनी जगह पर दोहराते रहेगा, तो उसको आवर्ती गति में डालिएगा, ये आवर्ती गति आपको चला जाएगा। ठीक है, किसी लोलक की गति, देखिए आ गया लोलक की गति, जैसे में पूछ भी दिया था लोलक की गति, तो सरल रेखीय गति है, वर्तुल गति, आवर्ती गति कोई नहीं। सरल रेखीय गति क्या हुआ जी, अभी आपको बताए थे कि ये सरल रेखा, सीधी रेखा में आप चलिएगा तो सरल रेखीय गति हो गया। वर्तुल गति किसी गोलाकार पाथ पर आप घूमते रहिएगा तो वर्तुल गति है। आवर्ती गति का मतलब कि एक निश्चित समय अंतराल के बाद आप किसी चीज़ को दोहरा रहे हैं तो आवर्ती गति है, जैसे झूले की गति आप कह सकते हैं, यहाँ पर आप घड़ी के लोलक की गति कह सकते हैं। अगला है, झूला झूलते हुए बच्चे की गति किस प्रकार की गति का उदाहरण है? आया हुआ प्रश्न है जेएसएससी का, झूला झूलते हुए बच्चे की गति किस प्रकार की गति का उदाहरण है? सरल रेखीय गति, वर्तुल गति, आवर्ती गति या कोई नहीं। ठीक है, तो झूला झूलते हुए बच्चा में क्या होगा, तो जैसे ये झूला है, मान लीजिए झूला आपने यहाँ पर हटाया तो झूला एक बार यहाँ जा रहा है, फिर यहाँ आ रहा है, फिर यहाँ जा रहा है, फिर यहाँ जा रहा है, फिर यहाँ जा रहा है, फिर यहाँ पर रुक जाता है। तो क्या होता है, एक निश्चित समय अंतराल के बाद यदि कोई किसी चीज़ को दोहरा रहा है तो आवर्ती गति है, इसका राइट आंसर आवर्ती गति हो जाएगा। ठीक है, सितार की डोरी की गति का उदाहरण है, सितार का जो होता है उसके डोरी की गति, आवर्ती गति, सरल रेखीय गति, वृत्तीय गति।
सरल रेखीय गति सरल रेखा में चलने से होता है, वृत्तीय गति गोलाकार, आवर्ती गति उसी चीज़ का एक आगे पीछे क्रम करने। सितार की डोरी को जब हम खींचते हैं तो वह क्या करता है, कंपन करता है, आगे पीछे आगे पीछे लगातार दोहराते रहता है, इसलिए किसमें चल जाएगा आपको आवर्ती गति में चला जाएगा, ठीक है। अगला देखिएगा, फर्श पर लुढ़कती हुई गेंद में किस प्रकार की गति का उदाहरण है? फर्श पर लुढ़कती हुई गेंद में किस प्रकार की गति का उदाहरण है? सरल रेखीय गति, वृत्तीय गति, ए और बी दोनों या कोई नहीं, ठीक है। तो फर्श पर लुढ़कती हुई गेंद ना, ये सरल रेखीय गति, वृत्तीय गति, ए और बी दोनों। देखिए यहाँ पर जो है इसका आंसर ए और बी दोनों हो सकता है, नहीं तो सरल रेखीय गति भी होगा, वृत्तीय गति भी आएगा, ऑप्शन जैसा होगा देख लीजिएगा, इसमें दोनों हो जाएगा। यदि कोई वस्तु अपनी दिशा हर समय बदलते रहती है तो यह किस प्रकार का उदाहरण है? किस प्रकार का गति का उदाहरण है? सरल रेखीय गति में दिशा नहीं बदलता है, एक निश्चित दिशा में जाती है। वृत्तीय गति में ये गोलाकार पथ पर घूमती है। अनियमित गति, तो देखिए आपका अगर गति हर समय बदल रहा है, हर स्थान पर बदल रहा है, तो ये अनियमित गति है। क्या है? अनियमित गति के अंतर्गत आता है इस प्रकार का उदाहरण। फूलों पर मंडराती हुई तितली की गति किस प्रकार की गति का उदाहरण है? फूलों पर मंडराती हुई तितली, देखिए ये तितली जो है ना, ये कभी बाएं जाती है, कभी दाएं जाती है, कभी ऊपर जाती है, कभी नीचे जाती है, इसका गति का जो होता है कोई निश्चित नहीं होता है। तो ऐसी गति को हम लोग क्या कहते हैं? अनियमित गति कहते हैं। क्या कहते हैं? अनियमित गति।
कृषि योग्य भूमि कितना प्रतिशत है? भारत में कृषि योग्य भूमि कितना प्रतिशत है? जेएसएससी में दो बार ये प्रश्न आ गया, देखिए, ठीक है। और कहाँ कहाँ छिपा हुआ है? तो जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक में छिपा हुआ है और क्लास एट का एक्सरसाइज दो में, ठीक है। मिल रहा है ना? मिल रहा है बहुत ज़्यादा, संतावन प्रतिशत, बत्तीस प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत या कोई नहीं। तो भारत में कृषि योग्य भूमि कितना प्रतिशत है? संतावन प्रतिशत है, ठीक है। भारत में कितना प्रतिशत भाग पर वन पाया जाता है? सत्रह प्रतिशत। भारत में कितना प्रतिशत भाग पर वन पाया जाता है? सत्रह प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, बाईस प्रतिशत या तेईस प्रतिशत, ठीक है। तो भारत में वन जो है कितना प्रतिशत भाग पर पाया जाता है? बाईस प्रतिशत पर। और होना कितना चाहिए? तो ये तैंतीस प्रतिशत होना चाहिए, ठीक है, जो कि कम है यहाँ पे। अगला है भूपृष्ठ की ऊपरी पतली परत को क्या कहते हैं? जो जमीन होता है उसका ऊपरी परत क्या कहलाता है? चट्टान, मृदा, खनिज या कोई नहीं। तो ये जो मेरा भूपृष्ठ है इसका ऊपरी परत जिस पर हम लोग खेती बाड़ी करते हैं, ये जो होता है उसको मृदा कहते हैं या मिट्टी कहते हैं, ठीक है। तो ये मृदा इसका राइट आंसर हो जाएगा। माइका युक्त मिट्टी झारखंड के किस जिले में पाई जाती है? माइका युक्त मिट्टी झारखंड के किस जिले में पाई जाती है? ठीक है, ये प्रश्न अभी तक जेएसएससी में चार बार ना, ये एकदम दिमाग में याद रख लीजिएगा। माइका युक्त मिट्टी किसको या ढिबरी युक्त मिट्टी कहाँ पाया जाता है, ये सभी किस कहाँ पाया जाता है, या अबरक वाली मिट्टी कहाँ पाया जाता है, ये सभी जो है आपको झारखंड के कोडरमा जिले में पाया जाता है, ठीक है। कोडरमा जिला में आप जैसे प्रवेश कीजिएगा ना तो सारा रोड चमकता हुआ मिलेगा। सारा रोड क्या हुआ, चमकता हुआ मिलता है। चमकने का कारण क्या है, तो वहाँ पर अबरक का खान है, अबरक का खदान है, जिसके कारण जो भी लोग मायका ले जाते हैं उसको अबरक को मायका भी बोला जाता है, ठीक है। मायका बोला जाता है, उसी को माइका हम लोग बोलते हैं, उसी को ढिबरा हम लोग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ढिबरा। याद रखिएगा, ये प्रश्न आपको छोड़ने वाला नहीं है। ये प्रश्न आपका जेटेट में भी आया था, अगर आप देखे होंगे तो, ठीक है। तो माइका युक्त मिट्टी या अबरक युक्त मिट्टी झारखंड के किस जिले में पाई जाती है, या चमकती हुई मिट्टी झारखंड के किस जिले में पाई जाती है, कुछ कर सकता है, वो आपको कोडरमा में डाल देना है। किसमें डाल देना है, कोडरमा में। <clears throat> राजमहल क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? राजमहल क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? पीली मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी या कुछ नहीं। देखिए, ये अभी जब झारखंड हम आपको पढ़ाएंगे ना झारखंड, तो उसमें झारखंड जीके का दस ऐसा ट्रिक है जिससे आपका पूरा झारखंड कंप्लीट हो जाएगा, समझ गए। तो मिट्टी वाला भी ट्रिक हम देंगे। फिलहाल इसका एक ट्रिक है, राजा साहेब जानत बड़े पलामू के जलवा लाल, ठीक पर राजा साहेब जानत बड़े पलामू के जलवा लाल, तो राजा के सामने आएगा का ना, और राजा साहब यानी राजमहल ट्रैप, उसमें का पाई जाती है, काली मिट्टी, ठीक है। इसका हम ट्रिक देंगे, आप सिर्फ कमेंट कीजिएगा कि झारखंड जीके का ट्रिक चाहिए, आपको झारखंड जीके हम ट्रिक से यहाँ पर कंप्लीट करवा देंगे, लेकिन कमेंट आपको जरूर करना होगा और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए, ढालू स्थान पर किस प्रकार की जुताई की जाती है, यह भी जेएसएससी में पूछा गया है। समुच्च रेखीय जुताई, ढाल वाली जुताई, दुग्ध मेखला जुताई या हरा वर्णक जुताई, ठीक है। तो ढाल वाले स्थान पर समुच्च रेखीय जुताई की जाती है। धान अथवा गेहूं द्वारा मिट्टी से किसका अवशोषण होता है? धान अथवा गेहूं द्वारा मिट्टी से किसका अवशोषण होता है? कार्बन, सल्फर, नाइट्रोजन या कोई नहीं। देखिए कोई भी फसल जो होता है ना, कोई भी फसल वो मिट्टी से क्या अवशोषण करता है? नाइट्रोजन। क्या अवशोषण करता है? नाइट्रोजन। देखिए इसीलिए कहा जाता है कि एक ही स्थान पर लगातार एक फसल नहीं लगाना चाहिए, बदल बदल के लगाना चाहिए, ठीक है। जैसे अगर आप एक ही जगह पर आपने यहाँ पर अगर फसल जो किया वो आपका जो था चना का है, तो वहाँ पर, वहाँ पर मिट्टी में क्या हो जाता है, दलहन का है, तो नाइट्रोजन की प्रधानता हो जाती है, नाइट्रोजन अधिक हो जाता है, ठीक है। तो उसके बाद हम किस तरह का फसल कर लेते हैं, वहाँ पर नाइट्रोजन जो अवशोषण करने वाला है उसमें गेहूँ कर लेंगे, उसमें मक्का कर लेंगे। अब क्या होगा यहाँ पर, तो जो मिट्टी है उसका बैलेंस बन जाएगा, ठीक है। इसीलिए एक, एक फसल अगर दलहनी करते हैं तो दूसरी फसल जो है यहाँ पर हम लोग खरीफ फसल को भी कर लेंगे, ठीक है। चलिए देखिए अगला, दलहन पौधे की जड़ें मिट्टी में किसका पोषण करती है? दलहन पौधे की जड़ें मिट्टी में किसका पोषण करती है? सल्फर, कार्बन, नाइट्रोजन या फास्फोरस, ठीक है। तो दलहनी पौधों के जड़ें में क्या पाया जाता है? नाइट्रोजन का पोषण ये करती है, ठीक है। किसका पोषण करती है? नाइट्रोजन का। दलहन पौधों की जड़ों में कौन सा बैक्टीरिया पाया जाता है? ये प्रश्न आपका जेएसएससी में तीन बार पूछ दिया गया है। दलहनी पौधों की जड़ों में कौन सा जीवाणु पाया जाता है, ठीक है। तो कौन सा जीवाणु पाया जाता है? हरा फल होता है, लेग्यूम होता है, राइजोबियम होता है या कोई नहीं, ठीक है। तो दलहनी पौधों के जड़ों में सूक्ष्म जीव राइजोबियम पाया जाता है। क्या पाया जाता है? राइजोबियम पाया जाता है, जो मिट्टी में पोषक तत्वों को प्रदान करता है।
जल कैसा संसाधन है? नवीकरणीय संसाधन और नवीकरणीय संसाधन, जैव संसाधन या कोई नहीं, ठीक है। तो जल क्या है? ये नवीकरणीय संसाधन के अंतर्गत आता है क्योंकि ये प्राकृतिक प्रदत्त है। अगर कम होती है तो फिर प्रकृति द्वारा यहाँ पर फिर से हो जाती है, यानी इससे जल चक्र का काम चलते रहता है, जल चक्र का काम चलते रहता है, इसलिए जल जो है आपको नवीकरणीय संसाधन में चला जाएगा, ठीक है। पृथ्वी के भूपृष्ठ का कितना भाग जल से घिरा हुआ है? पृथ्वी के भूपृष्ठ का कितना भाग जल से घिरा हुआ है? एक तिहाई, दो तिहाई, तीन चौथाई या कोई नहीं, ठीक है। देखिए आपको बता देते हैं यहाँ पर दो तरह के ऑप्शन, एक दो तिहाई भाग भी कहीं को देखने को मिलता है, कहीं पर तीन चौथाई भाग भी देखने को मिलता है, लेकिन ये दोनों चीज एक साथ नहीं दिया हुआ रहेगा, ठीक है। चाहे तो तीन चौथाई दिया रहता है, चाहे तो दो तिहाई दिया हुआ रहता है। अगर दोनों भी है तो आपको यहाँ पर क्या करना है कि तीन चौथाई में मारिएगा, ठीक है, तीन चौथाई में मार लीजिएगा, ओके। और ये नहीं रहे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दो तिहाई भाग में, ठीक है। ऑप्शन को देखना पड़ेगा। महासागर का जल किस प्रकार का जल है? लवणीय जल, खारा जल, नमकीन जल या सभी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए महासागर का जल है वो कैसा है? खारा जल है, महासागरीय जल खारा जल है, इसको कहेंगे तो नमकीन जल है, और उसी को कहते हैं तो लवणीय जल, यानी तीनों कहा जाता है, खारा लवणीय भी कहा जाता है, खारा भी। यहाँ पर कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो महासागर का जल आप पी नहीं सकते हैं। एक बार सैनिक लोगों ने अपनी गाथा में लिखी हुई थी कि महासागर में जल बहुत है लेकिन पीने से, पीने से भी पानी मर रहे हैं। ये सैनिक की गाथा है। क्यों? क्योंकि उसमें जो मर्चेंट नेवी लोग जाते हैं तो महासागर में जब भी वो क्या करते हैं, ट्रिप करके आते हैं, तो अगर उनका जो है पानी समाप्त हो जाता है तो क्या है, पानी के ढेर में ही जा रहे हैं, पानी में ही जा रहे हैं, लेकिन क्या है, वो मर सकते हैं पानी के बिना, ठीक है। तो इसलिए महासागर का जल कैसा है? लवणीय है, खारा भी है, नमकीन भी है, यानी इसका राइट आंसर सभी होगा, ठीक है। अगला है पृथ्वी पर कितना प्रतिशत महासागरीय जल लवणीय जल है, ठीक है, कितना प्रतिशत भाग महासागरीय जल लवणीय जल है, तो पृथ्वी पर कितना है? देखिए यहाँ पर जो महासागर में जल पाया जाता है ना, वो आपका होता है 97%, ठीक है, कितना होता है? 97% होता है, वो लवणीय जल है, मतलब ये क्या है, लवणीय जल है, इसी को कहिए खारा जल है। पृथ्वी पर कितना महासागरीय जल है, ठीक है। ये सभी देखिए अब जैसे आर्टिस्ट निकल के आ रहा है और आपको लग रहा है कि हमने परीक्षा दिया था, ये प्रश्न आया था, हमसे छूटा है, तो आप लोग मिस मत कीजिए, ठीक है। सामाजिक विज्ञान को तो ऐसा हम यहाँ पर हलवा बना दिए हैं ना कि चाहे आप यहाँ पर पॉलिटिकल को देखिएगा, चाहे आप यहाँ पर आप देख लीजिएगा ज्योग्राफी को, चाहे हिस्ट्री को, पूरा हलवा बना दे रहे हैं। टेंथ तक का जो आप देख लिए ना, तो यहाँ से चाहे आपका पेपर थ्री में छप रहा है, चाहे पेपर फोर में छप रहा है, बता दे रहे हैं यहाँ से आपका प्रश्न अगर पेपर फोर में है तो आपको फोर्टी परसेंट भिड़ना ही भिड़ना है, और अगर पेपर थ्री में है तो यहाँ से तो सिक्सटी और सेवेंटी परसेंट आपको लड़ जाएगा, एकदम लड़ेगा, ठीक है। तो आप नोट्स लेना कभी नहीं भूलिएगा और पढ़ना जितना भी हो सके जल्दी जल्दी लेकर के पढ़ लीजिए, परीक्षा बहुत नज़दीक है, ठीक है।
अगला, पृथ्वी पर कितना भाग अलवणीय जल या मीठा जल होता है? देखिए लवणीय, लवणीय क्या होता है? लवणीय, लवणीय मतलब क्या होता है? लवण युक्त, यानी वो खारा भी होता है, वो नमकीन भी होता है। लेकिन अलवणीय जल अबरी उसमें खारा नहीं रहेगा, नमकीन नहीं रहेगा, उसको हम लोग कहते हैं मीठा जल। क्या कहते हैं? मीठा जल, जो हम लोग किसका, तो पीने के काम में उपयोग लाते हैं, ठीक है। तो पीने के काम में उपयोग लाते हैं, वो कितना परसेंट है? चार परसेंट, पाँच परसेंट, दो परसेंट या दो पॉइंट सेवन परसेंट। देखिए ये प्रश्न अभी तक झारखंड में जो टीचर बनने के लिए था ना, तो ये आपको 2008 में भी आया हुआ था, ठीक है। 2008 का एग्जाम हुआ उसमें भी आया, 2012 का एग्जाम हुआ उसमें भी आया, और यहाँ पर अभी जेटेट में भी ये प्रश्न पूछ दिया गया था, ठीक है। तो ये जल वाला चैप्टर जो है ना, आप देख ही लीजिएगा, एकदम एक प्रश्न यहाँ से आता है। तो अब देखिए अलवणीय जल या मीठा जल कितना है, ठीक है। तो देखिए इसका जो परसेंटेज है ना, ऐसे तीन परसेंट होगा, लेकिन आपको तीन परसेंट बहुत कम देता है, आपको देगा दो दशमलव पाँच या दो दशमलव छः या दो दशमलव सात, इस तरह का नज़दीकी देगा। तो याद रखिएगा दो दशमलव पाँच से लेके दो दशमलव नौ के बीच वाला जो है उसको आप टेकिंग करिएगा, नहीं तो ऐसे ऑप्शन कंफ्यूज नहीं करता है, यानी चार परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट और देगा यहाँ पर छः परसेंट, तो तीन परसेंट वाला कर लीजिएगा, लेकिन ये दो दशमलव पाँच से दो दशमलव नौ के बीच में एक ऑप्शन देता है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, जिन वनों के वृक्ष वर्ष के किसी भी ऋतु में अपनी पत्तियां एक साथ नहीं गिराते उन्हें कौन सा वन कहते हैं? सदाहरित वन, पर्णपाती वन, कंटीली वन या कोई नहीं, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? सदा हरित वन के नाम से जानते हैं। एक साथ जो है सभी पत्तियों को नहीं गिराती, वो धीरे धीरे गिरते रहता है। वैसे वन जो किसी विशेष ऋतु में अपनी पत्तियों की किसी विशेष ऋतु एक साथ गिरा देते हैं उन्हें कौन सा वन कहते हैं? सदाहरित वन, पर्णपाती वन, कंटीली वन या कोई नहीं, ठीक है। तो उन्हें हम लोग पर्णपाती वन कहते हैं, जो एक ही साथ अपने सारे पत्तियों को गिरा देते हैं और एक ही साथ वहां पर फिर से पत्तियां निकलती है उसमें। जंगल में आग लगना क्या कहलाता है? बड़वानल, दावानल, पावानल या कोई नहीं। एम वी वी आई प्रश्न इसको है, ठीक है। एक हजार एक बार ही प्रश्न पूछ दिया गया है। तो पूछा कैसा है? तो जो जंगल में आग लगना, और एगो पूछता पेट में आग लगना को क्या कहते हैं? पेट में आग लगना को क्या कहते हैं? और दूसरा पूछता है जंगल में आग लगना को क्या कहते हैं, ठीक है। एकदम याद रखिएगा, जंगल में आग लगना को क्या कहते हैं और पेट में आग लगना को क्या कहते हैं। दो प्रश्न एकदम हंड्रेड परसेंट छप जाता है, ठीक है। तो देखिए पेट में जो आग लगता है ना, पेट में, तो पेट में हम लोग का पाया जाता है, देखिए बड़ी आंत, क्या पाया जाता है? बड़ी आंत। तो बड़ी आंत पाया जाता है, इसलिए ब से बड़वा नल याद रखिएगा, बड़वा नल याद रखिएगा जी, ठीक है। क्या याद रख लीजिएगा आप लोग? बड़वा नल। पेट, पेट में आग लगता है तो पेट में बड़ी आंत पाया जाता है और बड़ी में ब है, इसलिए इसको याद रखिएगा बड़वा नल। एकदम क्लियर, क्लियर इसको कर लीजिएगा और ऐसी समझिएगा, नहीं तो रटने वाला जो है ना बड्डी लोग कंफ्यूज किया। और प्रश्न बार बार आपका झारखंड में तो हर बारे पूछिए दे रहा है, समझे। तो आप सभी जरूर देख लीजिएगा। अब देखिए
अब जंगल में आग लगने वाले को क्या कहेंगे, इसको कैसे याद कर ले कि एकदम दिमागवा में हमार बनल रहे और हम कहिनो ना भुलाएं। अब बताइए कैसे होगा। तो देखिए जंगल में कैसे याद रखिएगा, जंगल, ये जंगल होता है ना जी, तो जंगल में जड़ी बूटी पाया जाता है। जंगल में क्या पाया जाता है, जड़ी बूटी, और जड़ी बूटी से क्या बनता है जी, दवा बनता है, ठीक है। तो जंगल में दवा वाला पेड़ पाया जाता है, तो दवा वाला पाया जाएगा तो ओकरा क्या कहेंगे, दवा वाला के कहेंगे दावा नल। याद हो गया, दवा वाला के क्या कहेंगे, दावा नल जंगल में। तो एकदम याद रखिएगा, जंगल में क्या मिलता है, तो जंगल में क्या मिलता है, दावा। जंगल में क्या मिलता है, दावा, ठीक है। जंगल में पेड़ जड़ी बूटी होता है, जंगल में जड़ी बूटी होता है, जड़ी बूटी से मिलता है दावा, और उसी को हम कहेंगे दावा नल, उसी को क्या कहेंगे, दावा नल। याद हो गया एकदम कंफर्म। तो देखिए, तो जंगल में लगने वाली आग को दावानल कहते हैं। एकदम यहाँ से एक प्रश्न छप रहा है। अब बताइए, इसी तरह से जैसे आर्टिकल हम सारा चीज आपको यहाँ पर चैप्टर वाइज अगर दसवां तक आप कर लेते हैं तो देखिए कोई आप बाजारू किताब लिए होंगे, आज हम आपको हंड्रेड परसेंट मुहर मार्क दे देते हैं। कोई आप बाजारू किताब लिए होंगे और खूब रटे होंगे, लेकिन इस तरह से आपको कहीं भी कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा। तो हम आपको यहाँ पर पीडीएफ भी दे दे रहे हैं, साथ में आपको यहाँ पर इसका क्लास भी दे दे रहे हैं। इससे ज़्यादा क्या चाहिए इतना चीप रेट में। तो आप सभी अभी अभी वीडियो देखने के बाद तुरंत जुड़ जाइए, और जितना भी समय है, बहुत छोटे छोटे प्रश्न है, सब कुछ देख लीजिए, इंपॉर्टेंट कि आपको यहाँ पर स्कोर बढ़ जाए आपके एग्जाम में, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, किस अधिनियम के तहत वन्य जीवों का अवैध शिकार तथा व्यापार पर रोक लगाया गया है? उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर या उन्नीस सौ पचहत्तर। तो वन्य जीव अधिकार अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में पारित किया गया था, इसलिए इसका उन्नीस सौ बहत्तर ही आंसर हो जाएगा। भारत में राष्ट्रीय पार्क की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी या उन्नीस सौ उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर जो है आपका उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में भारत में राष्ट्रीय पार्क की स्थापना की गई थी, ठीक है। अगला, भारत में टाइगर रिजर्व की स्थापना कब की गई? टाइगर रिजर्व प्रश्न जेएसएससी का पूछा गया है, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर, ठीक है। तो टाइगर प्रोजेक्ट जो आया था वो आपको देखिए उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में, किसमें आया था? उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में आया हुआ था। भारत में कितने जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है, यह भी पूछे गए प्रश्न है। कितने जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हैं? सोलह, सत्रह, अठारह या उन्नीस? इसका राइट आंसर है अठारह। भारत का प्रथम जैवमंडल क्षेत्र स्थापित किया गया उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ बिरासी, उन्नीस सौ छियासी या उन्नीस सौ अट्ठासी। तो भारत का प्रथम जैवमंडल क्षेत्र जो है वो आपको उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में स्थापित किया गया था। देखिए यहाँ पर नोट्स जो हमसे परचेज करते हैं उनके लिए यहाँ पर बना हुआ है। भारत में प्रथम जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र उन्नीस सौ छियासी ईस्वी तमिलनाडु में स्थापित किया गया था, जो नीलगिरी में स्थित है, ठीक है। तो भारत में प्रथम जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कहाँ? उन्नीस सौ छियासी में, और कहाँ पर? तमिलनाडु में स्थापित किया गया था।
झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? झारखंड में अब तक दस बार पूछा गया प्रश्न है ये, ठीक है। अब तक दस बार, जौने में जाइए तौने में एकदम डालिए दे रहा है, समझ गए। तो देख लीजिएगा, बेतला नेशनल पार्क, गौतम बुद्ध अभ्यारण्य, तोपचाची अभ्यारण्य, कोई नहीं, ठीक है। तो एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका बेतला नेशनल पार्क है, ठीक है। बाकी सभी यहाँ पर झारखंड में ही स्थित अभ्यारण्य हैं। अगला प्रश्न है, बेतला नेशनल पार्क किस जिला में स्थित है? बेतला नेशनल पार्क किस जिला में स्थित है? देखिए ध्यान दीजिएगा जी, ये प्रश्न झारखंड में, हम झारखंड की केवल बात बता रहे हैं, ये अभी तक बारह बार पूछा गया है। बेतला नेशनल पार्क बारह बार प्रश्न पूछा गया है, एक दो बार की बात हटा दीजिएगा। देखिए, और हर बार यहाँ पर बच्चों को कंफ्यूज किया है, ठीक है। तो बेतला नेशनल पार्क ये क्या है, बहुत ज़्यादा ऑप्शन आपको देखिए पलामू रहता है और लातेहार नहीं दिया हुआ रहता है, ध्यान रखिएगा लातेहार नहीं। तो इसमें क्या होता है, पलामू अगर है तो आप तो पलामू ही टिक कीजिएगा, और ये भी गलत होता है। और एक मार्क्स मिला था, जेटेट में भी सबको मिला था, ठीक है। लेकिन अब आपको बता दे रहे हैं कि यह अगर अब पूछे तो गढ़वा पलामू लातेहार, तो आपको पलामू में नहीं मारना है, यह किस जिले में आ गया है, लातेहार में है, ठीक है। तो बेतला नेशनल पार्क किस जिला में स्थित है, पलामू में नहीं मारिएगा, क्योंकि पलामू बहुत बार प्रश्न देके कंफ्यूज करता है। अगर लातेहार है तो लातेहार को कीजिएगा, क्योंकि यह जो अब लातेहार जिला में आ गया है, ठीक है।
अस्पृश्यता का अंत किया गया अनुच्छेद 18, अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 19 या कोई नहीं, ठीक है। तो अस्पृश्यता का जो अंत किया गया ये तो आपको लगभग यहाँ पर जेएसएससी में दो बार पूछ दिया गया है, जेटेट में भी पूछ दिया गया है। तो, तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आपको देखिए जेसीईआरटी से ही पूछे गए थे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद सत्रह। किस अनुच्छेद के अनुसार धर्म, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करना है, ठीक है। अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद सत्रह या अनुच्छेद अट्ठारह, इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद पंद्रह के आधार पर। अनुसूचित जनजाति शब्द का अर्थ है गौर निवासी, मूल निवासी, भील निवासी या कोई नहीं। तो अनुसूचित जनजाति का शब्द का अर्थ यहाँ पर मुख्य रूप से है आपका मूल निवासी। भारत की कितनी प्रतिशत आबादी अनुसूचित जनजाति की है? आठ प्रतिशत, दस प्रतिशत, ग्यारह प्रतिशत, बारह प्रतिशत, ठीक है। तो इसका राइट आंसर देखिए हो जाएगा यहाँ पर आठ प्रतिशत, ठीक है, आठ प्रतिशत है। झारखंड में कितनी प्रतिशत आबादी अनुसूचित जनजाति की है? बीस प्रतिशत, बाईस प्रतिशत, छब्बीस प्रतिशत या अट्ठाईस प्रतिशत, ठीक है। तो अनुसूचित जनजाति की जो आबादी है वो आपका यहाँ पर छब्बीस प्रतिशत है। झारखंड में कितनी अनुसूचित जनजातियां निवास करती है? तीस, इकतीस, बत्तीस या कोई नहीं। तो झारखंड में कितने प्रकार की अनुसूचित जनजातियां हैं? तो इसका राइट आंसर बत्तीस है, याद रखिएगा, ठीक है। और ये भी पूछता है कि कौन सी जनजाति का प्रथम स्थान है, तो याद रखिएगा एक नारा जिसे बोलते हैं जय हिंद जय हो। तो जब यहाँ अनुसूचित जनजाति वाला प्रश्न याद रखना होगा ना, तो आप याद रखिएगा सम हो, ये सब क्या बोलता है? सम हो। सम से माने हो गया संथाल, पहला स्थान पर कौन सी जनजाति है? संथाल। दूसरा स्थान पर उरांव, तीसरा स्थान पर मुंडा और चौथा पर हो। बहुत बार पूछा गया कि झारखंड में कितने प्रकार की जनजाति रहती है, तो पहला आंसर हो गया बत्तीस। सबसे अधिक जनजाति कौन सी है? तो संथाल। दूसरी बड़ी जनजाति कौन सी है? तो उरांव। तीसरी बड़ी जनजाति कौन सी है? मुंडा। और चौथा कौन है? हो। तो एक से चार तक के लिए सम हो एक नारा है, याद कर लीजिएगा, ठीक है।
झारखंड में किस जनजाति की संख्या सबसे ज़्यादा है? चलिए आइए गया, झारखंड में किस जनजाति की संख्या सबसे ज़्यादा है? आपको क्या बोले हैं जनजाति की संख्या बताने के लिए याद रखना है सम हो। क्या याद रखना है? सम, यानी सबसे बड़ी जनजाति संथाल, दूसरी बड़ी सम, दूसरी सबसे बड़ी जनजाति उरांव, तीसरी बड़ी सबसे जनजाति मुंडा और चौथी बड़ी सबसे जनजाति हो हो गया, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए इसका ट्रिक भी हम आपको दे देते हैं, आपको बताते हैं ना कि आप वीडियो को लास्ट तक देखा कीजिए। वीडियो को लास्ट तक जब आप देखिएगा ना तो आपका जहाँ ऑब्जेक्टिव है अगर उसमें लगा है हमको कि ट्रिक भी देना चाहिए और कुछ समझा देना चाहिए, तो आपको ऐसा ऐसा ट्रिक हम आपको सब चीज़ बताएं, चाहे वो ज्योग्राफी हो, चाहे हिस्ट्री हो, चाहे वो झारखंड जी के हो, चाहे आपका वो मैथ्स हो, चाहे आपका वो साइंस हो, सब में मिलेगा आपको। तो आप सबका वीडियो देख लीजिएगा ना, तो यहाँ से बहुत अधिक टेकअप हो जाएगा आपको, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर नोट्स जो परचेज करते हैं उनको इस तरह से बना के दे देते हैं। कोई कोई क्या करता है ना, वीडियो से नोट्स बनाता है। आपको देखिए वीडियो से नोट्स बनाने में जितना जो समय जाएगा ना उतना कम दाम पर हम आपको यहाँ पर नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि यहाँ से छात्र सफल हो सके, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है झारखंड के सम हो, सम यहाँ पर देखिए लिख दिए हैं, एस का संथाल, यू का उरांव, एम का मुंडा और हो। इस तरह से देखिए पूरी चीज़ें को यहाँ पर नोट्स में कवर अप कर दिए हैं। भारत में कितने राष्ट्रीय पार्क है? पचास, चौवन, बावन या कोई नहीं। भारत में राष्ट्रीय पार्क जो है वो आपका चौवन है। भारत में कितने वन्य जीव अभयारण्य है? तीन सौ सत्तर, तीन सौ बहत्तर, तीन सौ चौहत्तर या तीन सौ छिहत्तर। तो भारत में जो वन्य जीव अभयारण्य की संख्या है वो आपकी है यहाँ पर तीन सौ बहत्तर। छः से चौदह वर्ष को बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने के लिए कानून बनाया गया। ये प्रश्न कब पूछा गया था? जेटेट 2013 का। आप खोल के देखिएगा, एकदम पूछा गया था और यहाँ से स्कोर बहुत हाई हुआ था। तो 2008, 2009, 2010 या 2011। तो कब बनाया गया था? 2009 ईस्वी में। सर्व शिक्षा अभियान जैसी महत्वपूर्ण योजना भारत सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया था कब? 2001 ईस्वी, 2008 ईस्वी, 2002 ईस्वी या 2004 ईस्वी। ये भी जेटेट में पूछ दिया गया था, ठीक है। तो ये कब था? तो ये आपका हो जाएगा 2001 ईस्वी में। स्वच्छ भारत अभियान का शुरुआत किया गया 2 अक्टूबर 2014, 2 सितंबर 2014, 2 जुलाई 2014 या 2 अगस्त 2014। स्वच्छ भारत अभियान कब शुरू किया गया? ठीक है, तो स्वच्छ भारत अभियान आपका शुरू किया गया है 2 अक्टूबर 2014 ईस्वी को। स्वच्छ भारत अभियान महात्मा गांधी के जन्म दिवस 2 अक्टूबर 2014 को प्रारंभ किया गया है, ठीक है। तो स्वच्छ भारत अभियान कब? 2 अक्टूबर 2014 महात्मा गांधी के जन्म दिवस के आधार पर किया गया है। एक गैलन में कितना लीटर होता है? 2 लीटर, 3 लीटर, 4 लीटर या 5 लीटर, ठीक है। तो एक गैलन में कितना होता है? तो एक गैलन में आपका होता है 4 लीटर। झारखंड का कौन सा इलाका फ्लोराइड से प्रभावित है? पलामू, दुमका, रांची या कोई नहीं। तो झारखंड का यहाँ पर जो पलामू जिला है वो इलाका फ्लोराइड से प्रभावित है। फ्लोराइड युक्त पानी पीने से क्या होता है? अंधापन, हड्डी कमजोर, कुष्ठ रोग या कोई नहीं। तो इसमें हड्डियाँ जो होती है कमजोर हो जाती है और लोग जो है यहाँ पर दुबले पतले हो जाते हैं। इंदिरा आवास योजना की शुरुआत की गई उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ अट्ठासी। इंदिरा आवास योजना की शुरुआत जो है उन्नीस सौ पचासी में किया गया। जीएसटी का फुल फॉर्म है, जीएसटी का फुल फॉर्म है जेसीईआरटी में दिया हुआ है और आपका देखिए जेटेट में 2013 और 2016 और जेएसएससी में दो बार पूछा गया है, ठीक है। तो क्या इसका आंसर होगा?
Goods and service tax, good tax, good service tax, कोई नहीं। तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स इसका होगा। प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। जीएसटी लागू किया गया एक जुलाई 2016, एक जुलाई 2017, एक जुलाई 2018 या एक जुलाई 2019। तो जीएसटी जो लागू किया गया वो आपका एक जुलाई 2017 को लागू किया गया, ठीक है। एटीएम का पूरा नाम है, ये भी एक हज़ार एक बार प्रश्न पूछा गया है, automatic teller machine, automated teller machine और ऑथेंटिक टेलर मशीन या कोई नहीं, ठीक है। तो एटीएम का पूरा नाम क्या है? Auto, auto, automated teller machine, ठीक है, ऑटोमेटेड टेलर मशीन बी। मानव एक प्राणी है, आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक या कोई नहीं। तो मानव कैसा है? तो राइट आंसर सी होगा, सामाजिक प्राणी होगा। विवाह का सही उम्र है लड़का का बीस, लड़की का अठारह, लड़की का अठारह, लड़का का अठारह, लड़का का इक्कीस, लड़की का इक्कीस, लड़का का इक्कीस, लड़की का अठारह, ठीक है। तो यहाँ पर जो विवाह का सही उम्र है वो लड़का का इक्कीस वर्ष अभी घोषित किया गया और लड़की का अठारह वर्ष। राइट आंसर इसका डी होगा। अंतर्राष्ट्रीय नशा निरोधक दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है पच्चीस जून, छब्बीस जून, सत्ताईस जून या अट्ठाईस जून। तो प्रत्येक वर्ष जो है वो छब्बीस जून को मनाया जाता है, ठीक है। यहाँ पर यह साइलेंट किलर कहा जाता है किसको? धूम्रपान को, गंजापान को, दारू पीने का या कोई नहीं। तो साइलेंट किलर आया हुआ था, साइलेंट किलर जो कहा जाता है वो धूम्रपान को कहा जाता है। विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है इक्कीस मई, पच्चीस मई, इकतीस मई या कोई नहीं, ठीक है। तो विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? आपका इसका राइट आंसर सी होगा, इकतीस मई को मनाया जाता है विश्व धूम्रपान निषेध दिवस। झारखंड में मानव तस्करी को रोकने के लिए ए एच टी यू गठित किया गया है, एंटी ह्यूमन ट्रैफिक यूनिट लागू किया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत चौदह से कम उम्र के बच्चों से बाल मजदूरी करवाना दंडनीय अपराध है? अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद बाईस, अनुच्छेद चौबीस या अनुच्छेद छब्बीस। अनुच्छेद चौबीस के तहत जो है बाल मजदूरी कराना दंडनीय अपराध। छः से चौदह साल के बच्चों को किस अनुच्छेद के तहत मुफ्त शिक्षा उपलब्ध कराए जाने का प्रावधान है? अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद चौबीस, अनुच्छेद छब्बीस या अनुच्छेद सत्ताईस। तो अनुच्छेद इक्कीस में ये शामिल है और ये आपका जेटेट में आया हुआ प्रश्न था और जेएसएससी में भी पूछा।
Five sec square theta minus five tan square theta बराबर क्या होगा, ठीक है। Five sec square theta minus five tan square theta बराबर क्या होगा आपको बताना है। चलिए देखिए क्या करेंगे, ये प्रश्न आपका जेएसएससी में पूछा गया है। तो फाइव हम कॉमन ले सकते हैं, दोनों में देखिए फाइव है, है ना। तो फाइव कॉमन लेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, sec square theta minus tan square theta बच जाएगा, ठीक है। तो फाइव और sec square theta minus tan square theta बराबर क्या बताया थे, एक होता है। तो फाइव इंटू वन करेंगे तो इसका रिजल्ट फाइव आएगा, यानी इसका आंसर फाइव होगा, ठीक है। फाइव किस में है, ए में है, तो ए ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी जो नोट्स परचेज करते हैं उनको हम यहाँ पर बना बनाया हुआ नोट्स देते हैं, इसका यहाँ पर बना हुआ है, आप देख लीजिएगा, ठीक है। अगला देखिएगा, Ten sine square theta plus ten cos square theta का मान क्या होगा? पाँच होगा, सात होगा, दस होगा या कोई नहीं होगा। इसका सोल्यूशन हम करके देखेंगे। तो देखिए दोनों में टेन है इसलिए टेन कॉमन होगा, टेन हमारे पास बच जाएगा क्या चाहिए, तो sine square theta plus cos square theta, यही बचेगा ना। अब देखिएगा टेन और sine square theta plus cos square theta का मान कितना होता है वन, तो टेन इंटू वन का मान कितना हो गया टेन, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, यही आपका आंसर हो जाएगा। अगला देखिएगा यहाँ पर पंद्रह कोसेक स्क्वायर ए माइनस पंद्रह कोट स्क्वायर ए का मान क्या होगा, पंद्रह कोसेक स्क्वायर ए माइनस पंद्रह कोट स्क्वायर का मान क्या होगा। तो देखिएगा इसको यहाँ पर बताइएगा, पंद्रह आंसर होगा, बीस आंसर होगा, इक्कीस होगा या कोई नहीं, जेएसएससी का पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। चलिए इसको कवर अप करते हैं। तो दोनों में पंद्रह है, पंद्रह को क्या करेंगे कॉमन ले लेंगे, बचेगा मेरा अंदर में क्या कोसेक स्क्वायर ए और माइनस कोट स्क्वायर ए, ठीक है। आपको सूत्र दिया गया था पंद्रह हो गया और cosec square A minus cot square A बराबर क्या होता है वन, तो पंद्रह इंटू वन बराबर क्या हो जाएगा पंद्रह, और यही हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नीचे बना हुआ है आप सभी देख लीजिएगा। देखिए एक प्रश्न इस तरह का भी आता है, कभी कभी देख देख लीजिएगा, आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा। ये प्रश्न भी आया हुआ था, साइन स्क्वायर सत्तर डिग्री प्लस साइन स्क्वायर बीस डिग्री का मान क्या होगा, ठीक है। तो देखिए आपको इसके पहले जो एक्सरसाइज एट पॉइंट थ्री है उसमें क्लियर किए हुए हैं कि देखिए यहाँ पर मान जो होता है किसका होता है, जीरो डिग्री का होता है, तीस डिग्री का होता है, पैंतालीस डिग्री का होता है, साठ डिग्री का होता है, नब्बे डिग्री का होता है, बीच में किसी का मान नहीं आता है। इसलिए वैसे प्रश्न को हम लोग क्या करते हैं जोड़ के देख लेते हैं कि दोनों का योग नब्बे हो रहा है कि नहीं। तो आप देखिए सत्तर डिग्री और बीस डिग्री कितना हो गया, सत्तर डिग्री प्लस बीस डिग्री बराबर हो गया नब्बे डिग्री। तो ये पूरा कोण वाला फॉर्मूला को लगाइएगा, ठीक है, पूरा कोण वाला फॉर्मूला को हम लगाते हैं। तो इसमें क्या करते हैं, ये जो दो गो है उसमें से एक किसी को हम चेंज करते हैं, ठीक है। तो कैसे करते हैं, तो अगर पहला को हम रहते हैं साइन स्क्वायर सत्तर डिग्री और प्लस, तो इसको हम चेंज करेंगे साइन स्क्वायर बीस डिग्री को, दोनों में से एक को चेंज करना ही है, जो दोनों पर नब्बे जोड़ने पर होगा उसमें से किसी एक को, तो इसको छोड़ दिए तो इसको चेंज करेंगे। तब आपको ध्यान देना है कि साइन नब्बे में से कितना घटाएं कि यहाँ बीस आ जाए। तो इसके लिए हम आपको बताएं कि बीस लाना है, तो यहाँ पर देखिए जो जो लाना है वो नब्बे में से कितना घटा के बीस आ जाए, तो ये बगल वाले का जस्ट उसके दूसरे वाले को आपको ले लेना है। तो नब्बे माइनस क्या हो जाएगा सत्तर डिग्री, ठीक है, नब्बे माइनस सत्तर डिग्री तो हो गया कितना, देखिए साइन स्क्वायर सत्तर degree plus sine ninety degree minus theta, तो क्या होता है कोस थीटा, क्या होता है कोस थीटा, यानी कोस स्क्वायर सेवन डिग्री, ठीक है। अब देखिए sine square theta plus cos square theta का मान कितना होता है वन होता है ना, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका भी मान कितना हो जाएगा वन हो जाएगा। वन किस में आपका ए में है, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर बनाया हुआ है, आप सभी देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है कोस स्क्वायर पैंतीस डिग्री प्लस कोस स्क्वायर पचपन डिग्री का मान कितना होगा, ठीक है। पैंतीस और पचपन का मान होता नहीं है तो आप जोड़ लीजिए, पैंतीस और पचपन मिला के कितना हो रहा है नब्बे हो रहा है ना, तो नब्बे हो रहा है मतलब ये क्या है, इसमें से एक चेंज करने वाला प्रश्न है, ठीक है। तो अब चेंज करने वाला प्रश्न है तो एक को छोड़ देंगे, तो क्या लिखेंगे यहाँ पर कोस स्क्वायर पैंतीस डिग्री और प्लस कोस स्क्वायर है तो कोस स्क्वायर रहने देंगे। अब 90 में से कितना घटाएं कि 55 आ जाए, ठीक है। तो जैसे ये दिमाग में आता है कितना घटाएं कि 55 आ जाए, तो ये बगल वाला घटा देना है, ठीक है। यानी दूसरे का अगर घटाने काम कर रहा है तो उसमें से पहला वाला अंक घटाना है। <coughs> तो 90 माइनस क्या आ जाएगा, 35 डिग्री हो जाएगा ना। अब देखिए यहाँ पर हो गया आपको कोस स्क्वायर 35 degree plus cos 90 degree minus theta, तो क्या होता है साइन थीटा, तो साइन और स्क्वायर है इसलिए स्क्वायर रहेगा, और यहाँ पर हो जाएगा 35 डिग्री। अब देखिए cos square theta plus sine square theta, दोनों में थीटा सेम है, इसका मान कितना होगा 1, यही हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है, इसका राइट आंसर यही हो जाएगा। अगला देखिएगा कोसेक स्क्वायर 75 डिग्री माइनस कोट स्क्वायर 75 degree का मान क्या होगा, ठीक है। तो आपको एक फॉर्मूला हम बताए हैं, क्या बताए हैं, देखिए cosec square theta minus cot square theta बराबर क्या होता है 1। थीटा मतलब दोनों का मान सेम होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये भी 75 डिग्री है, ये भी 75 डिग्री है, पूरे फार्मूला पर है cosec square theta minus cot square theta बराबर 1, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो राइट आंसर 1 हो जाएगा। अगला देखिएगा कोस स्क्वायर 31 डिग्री प्लस कोस स्क्वायर 59 डिग्री बट्टा साइन स्क्वायर 81 डिग्री प्लस साइन स्क्वायर 90 डिग्री। आप देखिए ऊपर का काम ऊपर कीजिएगा, नीचे का काम नीचे कीजिएगा, क्योंकि ये पूरा बटा है, सिंगल सिंगल नहीं है। तो 31 और 59 कितना होगा 90, और 81 और 9 कितना होगा 90। तो जैसे 90 वाला आता है तो हम लोग क्या करते हैं, एक को चेंज करते हैं। तो ऊपर पहला को यदि हम छोड़ते हैं तो कोस स्क्वायर 31 डिग्री हो जाएगा और प्लस यहाँ पर क्या हो जाएगा कोस तो स्क्वायर जो रवे करेगा। अब 90 में से कितना घटाएंगे कि 59 आएगा, तो जैसी बात आता है कितना घटाएंगे 59 आएगा, तो बगल वाला को घटा लीजिएगा, तो 90 माइनस 31 डिग्री हो गया, ठीक है। अब नीचे वाला को भी उसी तरह से चेंज कर लीजिएगा, साइन स्क्वायर 81 डिग्री है, अब प्लस यहाँ पर साइन है, तो साइन कितना हो जाएगा, साइन हो जाएगा आपको साइन स्क्वायर रहेगा, और 90 में से कितना घटाएंगे कि 9 आएगा, तो जस्ट बगल वाला को ले लीजिए 81 डिग्री आ गया ना। अब देखिएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर हो गया आपका कोस स्क्वायर 31 डिग्री और कोस 90 में से 31 घटाएंगे तो कितना होगा, साइन स्क्वायर 31 डिग्री यहाँ पर आएगा, ठीक है, साइन स्क्वायर 31 डिग्री बटा यहाँ पर था साइन स्क्वायर 81 डिग्री। अब हम घटा रहे थे साइन में से 90 में से 81, ठीक है, तो साइन 90 डिग्री माइनस थीटा तो क्या हो जाएगा कोस थीटा, यानी कोस स्क्वायर 81 डिग्री। तो ये किस पर हो गया, cos square theta plus sine square theta, दोनों सेम आ गया ना, तो इसका मान 1 होगा। और बट्टा में देखिएगा sine square theta plus cos square theta, इसका मान वन वन होगा, यानी वन बाई वन का मतलब 1 इसका रिजल्ट होगा, ठीक है। तो।